हेलो, नमस्कार, जय हिंद मेरे दोस्तों। आज है हमारी तरफ से financial management and economics for finance class number 3। आप जानते ही हैं कि लेवरेज एनालिसिस का चैप्टर चल रहा है। अब तक हम 4 प्रैक्टिकल क्वेश्चंस भी कर चुके हैं और हमारी तरफ से 4 थ्योरी के नोट्स भी हो चुके हैं। अच्छा, अब हम सीधे प्रैक्टिकल क्वेश्चंस पर आएंगे। मैं जानता हूं कि प्रैक्टिकल क्वेश्चंस बहुत सारे हैं, तो जो प्रैक्टिकल क्वेश्चन जिससे आज मैं आज की क्लास शुरू करने जा रहा हूं, मैं सीधे उसकी तरफ आपको ले चलता हूं। इस प्रैक्टिकल क्वेश्चन में एक बड़ा ही इंटरेस्टिंग और एक नया कंसेप्ट आपको सीखने को मिलेगा। तो वो क्वेश्चन कौन सा है मेरे प्यारे बच्चों? Page number 1.8, question number 7। हालांकि अभी क्वेश्चन नंबर 5 और 6 बीच में बचे हुए हैं, पर कोई नहीं, वो अभी आज की क्लास में ही हो जाएंगे। पहले मैं आपका ध्यान लाना चाहूंगा क्वेश्चन नंबर 7 की तरफ, और क्वेश्चन नंबर 7 को मैं स्क्रीन पर लाना चाहूंगा। देखिएगा जी, क्वेश्चन नंबर 7 स्क्रीन पर आपके सामने आ चुका है, पेज नंबर 1.8 पर। थोड़ा सा क्वेश्चन को मैं ऊपर कर देता हूं। हाँ जी, चलिए आइए क्वेश्चन की डिटेल्स को हम आराम से पढ़ लेते हैं। A firm has sales of rupees 75 lakhs. पहली इंफॉर्मेशन, कंपनी की सेल्स 75 लैक्स है, बड़ी अच्छी बात है जी। वेरिएबल कॉस्ट है 45 लैक्स, फिक्स कॉस्ट का अमाउंट वो आपको स्पेसिफिकली बता रहे हैं रुपीस 6 लाख। ओके, कंपनी के पास कितना डेप्ट है, डेप्ट की इंफॉर्मेशन ये रही, 40 लाख रुपए का डेप्ट है, और जो 40 लाख का डेप्ट है उसका रेट ऑफ इंटरेस्ट है 10%। वैसे कंपनी के पास जो इक्विटी कैपिटल है उसकी इंफॉर्मेशन है रुपीस 60 लैक्स। पहली requirement, what is the firm's ROI. तो बच्चों पहली बात तो आपके दिमाग में यही आएगी कि ये आरओआई क्या होता है जी। वैसे तो बड़ा पॉपुलर टर्म है, लेकिन फिर भी आरओआई की फुल फॉर्म क्या होती है? Return on investment. ROI की फुल फॉर्म क्या होती है? Return on investment. तो पहला सवाल आपसे यह पूछा जा रहा है कि कंपनी का जो आरओआई है, कंपनी का जो रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट है वो कितना है। इसके बारे में डिटेल डिस्कशन करेंगे जैसे ही हम इस क्वेश्चन का आंसर शुरू करेंगे। क्वेश्चन की सेकंड रिक्वायरमेंट पर आपका ध्यान चाहूंगा। They are saying, they are asking, does it have favourable financial leverage position. आपको ऐसा लग सकता है कि वो आपसे फाइनेंशियल लीवरेज पूछ रहे हैं, नहीं, शब्दों को पकड़िए, वो आपसे फाइनेंशियल लीवरेज पोजीशन, के फेवरेबल या अनफेवरेबल होने पर आपका कमेंट पूछ रहे हैं। तो देखते हैं जी क्या है जब हम इसका आंसर शुरू करेंगे, ठीक है ना। चलिए थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन की थर्ड रिक्वायरमेंट तो बड़ी प्यारी रिक्वायरमेंट है साहब। वो कहते हैं कि आप जितने leverages operating financial combined leverages हैं आप उनको कैलकुलेट करके बताएं। और लास्ट रिक्वायरमेंट नंबर 4, जिसमें वो बड़ी स्पेसिफिकली कह रहे हैं कि अगर कंपनी की सेल अगर 50 लैक्स रह जाए, रह जाए मतलब जहां से क्वेश्चन शुरू हुआ था वहां लिखा था कि आपकी सेल 75 लैक्स है। अब वो कहते हैं कि मान लीजिए कंपनी की सेल जो कि अभी 75 लैक्स है, अगर वो गिरकर 50 लैक्स हो जाए तो बताएं कंपनी का न्यू ईबीआईटी कितना होगा। कुल मिलाकर ये क्वेश्चन है, बड़ा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, इसमें आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। लेकिन आप जानते हैं कि लीवरेज जितने भी कैलकुलेट करे जाते हैं उनकी पहली कंडीशन क्या है कि आपके पास एक इनकम स्टेटमेंट होनी चाहिए जो आपकी एग्जिस्टिंग सिचुएशन को रिप्रेजेंट करे। तो हमेशा जब तक आप एग्जिस्टिंग इनकम स्टेटमेंट नहीं बनाओगे आप लेवरेज का कोई क्वेश्चन का आंसर नहीं दे पाओगे। तो आइए सबसे पहला काम यही करते हैं, पर पहले जरा हम अपनी मेन स्क्रीन पर आ जाते हैं। डिटेल्स मैंने पहले लिखे हुए थे, तो अब क्या करा जाए, क्या करा जाए, आइए शुरू करते हैं। Answer to question number 7। और क्वेश्चन पूछे या ना पूछे आपकी शुरुआत कहां से होगी? आप कहेंगे income statement under existing situation. इसके बगैर लेवरेजेस कैलकुलेट करना पॉसिबल नहीं है। तो आप दो कॉलम्स बना लें, एक की हेडिंग पर्टिकुलर्स और दूसरे की हेडिंग अमाउंट। ठीक है भैया, वेरी गुड। आइए क्वेश्चन नंबर 7 का आंसर शुरू करें। इनकम स्टेटमेंट बनाने के प्रोसीजर पर हम आगे बढ़ें। तो मैं स्क्रीन को थोड़ा सा ऊपर कर लेता हूं। वेरी गुड। और अमाउंट जो हम रिप्रेजेंट करेंगे वो सब कुछ रुपीस में ही होगा जी, ऑब्वियसली हमने कौन सा डॉलर्स और पाउंड्स में अपनी बात बतानी है। तो आप मुझे बताइएगा एग्जिस्टिंग सिचुएशन में आपको सेल्स कितनी गिवन है? आपका जवाब है 75 लैक्स। वेरी गुड, 75 लैक्स की सेल्स आपको गिवन है। वेरिएबल कॉस्ट का अमाउंट भी बताइए। चलिए शाबाश। तो आपने कहा कि वेरिएबल कॉस्ट है रुपीस 45 लैक्स, ठीक है, 45 लैक्स की वेरिएबल कॉस्ट आप इसमें से डिडक्ट करें सेल्स में से वेरिएबल कॉस्ट डिडक्ट करते ही आपको कंट्रीब्यूशन पता चलेगा। तो एग्जिस्टिंग सिचुएशन में कितना कंट्रीब्यूशन हो गया भाई? 30 लैक्स। अब आप इसमें से डिडक्ट करेंगे फिक्स्ड कॉस्ट, ठीक कह रहा हूं ना? अच्छा भाई, कितनी फिक्स्ड कॉस्ट क्वेश्चन में आपको गिवन है? आप कहेंगे कि फिक्स्ड कॉस्ट जो अपने को गिवन है वो है रुपीस 6 लैक्स। तो बिजनेस से होने वाला ऑपरेटिंग प्रॉफिट 24 लैक्स, जिसको कि हम मोर पॉपुलरली ईबीआईटी के नाम से जानते हैं जी। तो बिजनेस अपने ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस डिडक्ट कर चुका है, ईबीआईटी हमारे पास आ गया। अब आइए हम लोग फाइनेंशियल एक्टिविटीज के बारे में बात करें। तो इंटरेस्ट ऑन डेप्ट कैपिटल ऑफ कोर्स आप माइनस करना चाहेंगे। क्वेश्चन में क्लियर कट इंस्ट्रक्शन है कि आपके पास 40 लाख का डेप्ट कैपिटल है कि जिसका रेट ऑफ इंटरेस्ट है 10%। सो दिस इज 10% ऑफ 40 लैक्स। तो मेरे भाई इंटरेस्ट कितना हो गया? 4 लैक्स हो गया ना। आप 4 लैक्स माइनस करेंगे, जैसे ही आप इंटरेस्ट का अमाउंट इसमें से माइनस करेंगे तो डिफरेंस आ गया 20 लैक्स। अच्छा, ये 20 लैक्स क्या है? Is it the amount of earnings before tax? Very good. इसमें से आपको माइनस करना चाहिए टैक्स, लेकिन टैक्स का रेट क्वेश्चन में गिवन नहीं है, कोई नहीं जी। तो चूंकि टैक्स के बारे में क्वेश्चन मुझे नहीं बता रहा है तो मैं क्या कर सकता हूं? मैं ज्यादा से ज्यादा अपनी इनकम स्टेटमेंट को यहीं रोक दूंगा, मैं आगे नहीं बढ़ पा रहा हूं साहब। वैसे मुझे इनकम स्टेटमेंट इससे आगे चाहिए भी नहीं। आप जानते हैं जहां तक लिवरेजेस कैलकुलेट करने का सवाल है, ऑपरेटिंग लीवरेज का फार्मूला क्या होता है? Contribution by EBIT. Financial leverage का फार्मूला क्या होता है? ईबीआईटी डिवाइडेड बाय ईबीटी। और कंबाइंड लीवरेज तो वैसे ही कैलकुलेट हो जाएगा। तो इतनी इनकम स्टेटमेंट बहुत है जहां तक लीवरेजेस कैलकुलेट करने का सवाल है। तो मेरे प्यारे बच्चों, इनकम स्टेटमेंट आपने बना ली है। अब मैं आपका ध्यान इस क्वेश्चन की पहली रिक्वायरमेंट पे लाना चाहूंगा। तो पहली रिक्वायरमेंट पर आ जाए जी। अच्छा, क्वेश्चन की पहली रिक्वायरमेंट है क्या? Number 1, please come to the first requirement of the question. वो आपसे जानना चाहते हैं आरओआई। मैं आपको बता चुका हूं कि आरओआई की फुल फॉर्म है रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट।
अच्छा, मैं यहां आपको यह भी बता दूं कि आरओआई को हम एक और नाम से जानते हैं और इसका दूसरा नाम है आरओसीई, और आरओसी की फुल फॉर्म है return on capital employed, return on capital employed is equal to. आप लोगों ने रेशियोज को कहीं ना कहीं एक ना एक लेवल पर पढ़ रखा है। मैं आपको आरओआई या आरओसीई इसके फार्मूले पर सीधे लाने से पहले सीधे लाने से पहले एक बड़ा इंपॉर्टेंट कंसेप्ट आपके साथ डिस्कस करना चाहूंगा। तो थोड़ी देर के लिए आप जरा लिखने का काम बंद करें, अपने पेन को आप थोड़ी देर के लिए आराम करने दें और मुझे एक बड़े बहुत बढ़िया वंडरफुल एक्सप्लेनेशन के साथ आने दीजिए। पर उसके लिए मैं जरा अपने अगले पेज पर आना चाहूंगा। और <clears throat> हाँ जी, तो मैंने थोड़ा प्लेन जो है अपना पेज जो है साफ कर लिया है। अब मैं आगे बढ़ता हूं, एक बड़ा इंपॉर्टेंट कंसेप्ट आपको पढ़ाता हूं साहब, ध्यान से सुनेगा मैं आपको क्या कह रहा हूं। सुनिए सुनिए सुनिए, ये है बिजनेस। बिजनेस चलाने के लिए चाहिए कैपिटल। क्या चाहिए? कैपिटल। कैपिटल आपको कौन देता है? ध्यान से सुनेगा। कैपिटल या तो आपको देंगे इक्विटी शेयर होल्डर, कैपिटल या तो आपको देंगे प्रेफरेंस शेयर होल्डर, कैपिटल या तो आपको देंगे डिबेंचर होल्डर। क्या ये बात आप मानते हो कि नहीं मानते? यस, परफेक्ट है जी। अच्छा, जब कैपिटल इकट्ठा हो जाता है तो बिजनेस जो है उस कैपिटल को मार्केट में लगाता है। बिजनेस उस कैपिटल की मदद से मार्केट में बिजनेस ऑपरेटिंग एक्टिविटीज में अपने आप को एंगेज करता है। बिजनेस से आपको क्या मिलता है? सुनेगा, बिजनेस से आपको मिलती है सेल्स, लेकिन सेल्स अचीव करने के लिए आपको एक्सपेंसेस करने पड़ते हैं। एक्सपेंसेस होते हैं दो तरीके के, वेरिएबल कॉस्ट और फिक्स्ड कॉस्ट। जब बिजनेस अपने दो एक्सपेंसेस माइनस कर देता है, जब बिजनेस अपने दो एक्सपेंसेस माइनस कर देता है तो कहता है कि हमने ये बिजनेस से कमाया है, जिसको हम कहते हैं ईबीआईटी। Very good. अच्छा, जब बिजनेस से ईबीआईटी आ जाती है तो ये वाली इनकम उन सब लोगों में बंटती है जिन्होंने बिजनेस में पैसा लगाया होता है। जैसे डिबेंचर होल्डर ने जो लोन का अमाउंट हमको दिया, हम सबसे पहले उसको इंटरेस्ट देते, यानी जिन लोगों ने पैसा लगाया हम उनको रिवॉर्ड करते हैं, हम उनको इनकम देते हैं। पहली इनकम किसको मिलती है? डिबेंचर होल्डर को, जिसको कहा जाता है इंटरेस्ट। फिर गवर्नमेंट को जब टैक्स मिल जाता है तो बाकी इनकम का हिस्सा किसको मिलता है? प्रेफरेंस शेयर होल्डर को।
और अगर सबको देने के बाद अगर आखिर में कुछ बच जाए तो वो बचा हुआ इनकम किसको मिलता है? आपका जवाब है इक्विटी शेयर होल्डर को। मैं अपने एक्सप्लेनेशन को फिर से दोहराता हूं, बड़ा इंपॉर्टेंट एक्सप्लेनेशन है। इन लोगों से पैसा लाया जाता है, लाने के बाद उससे बिजनेस किया जाता है, बिजनेस से सेल होती है, पर बिजनेस में खर्चे होते हैं। तो जब बिजनेस अपने खर्चों को माइनस कर देता है तो कहता है जी हमने कमाया ईबीआईटी। जब बिजनेस से इनकम आ जाती है तो इनकम उन लोगों में बांटी जाती है जिन्होंने बिजनेस में पैसा लगाया होता है। और जब इनकम डिस्ट्रीब्यूट होती है तो पहला राइट डिबेंचर होल्डर का होता है, दूसरा राइट प्रेफरेंस शेयर होल्डर का होता है और तीसरा राइट इक्विटी शेयर होल्डर का होता है। इसका मतलब आप जरा समझिए इनकम कैसे लाई जाती है और इनकम कैसे बांटी जाती है। तो इनकम के लाने के कंसेप्ट और इनकम के बांटने के कंसेप्ट को जरा ध्यान से सोचिएगा। अब मैं एक काम करता हूं, अब मैं वापस आता हूं अपने आरओआई या रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड के फार्मूले पर। फार्मूला क्या है असल में? बड़ा सिंपल फार्मूला है। This is EBIT divided by capital employed. बच्चों फार्मूलों का, फार्मूले का बड़ा लॉजिकल एक्सप्लेनेशन है, आप मुझे थोड़ा सा टाइम दीजिए अपनी बात को समझाने का। जरा इधर आइए। बिजनेस की सेल 75 लैक्स, बिजनेस ने अपनी वेरिएबल कॉस्ट माइनस करी, बिजनेस से अपनी फिक्स कॉस्ट माइनस करी, अपने एक्सपेंसेस माइनस करने के बाद बिजनेस ने कितनी इनकम अर्न करी? आपका जवाब होना चाहिए 24 लैक्स। क्या मैं ठीक कह रहा हूं? आपका जवाब होना चाहिए 24 लैक्स। आप इधर आइए, आपने जवाब दिया 24 लैक्स। लेकिन इस बिजनेस को जब बनाया गया और बिजनेस में जब कैपिटल डाला गया तो कैपिटल किस किसने डाला? इक्विटी शेयर होल्डर ने और डिबेंचर होल्डर ने। प्रेफरेंस शेयर होल्डर का नाम क्वेश्चन में नहीं है। तो पहली बात आप मुझे बताएं, बिजनेस में डिबेंचर होल्डर का या लॉन्ग टर्म डेप्ट का पैसा कितना है? आप कहेंगे रुपीज 40 लैक्स। 40 लैक्स क्या है? लॉन्ग टर्म डेप्ट। Very good. फिर आप ये बताएं कि इस बिजनेस में इक्विटी शेयर होल्डर की इन्वेस्टमेंट कितनी है? आप कहेंगे इक्विटी शेयर होल्डर की इन्वेस्टमेंट है 60 लैक्स। बड़ी अच्छी बात है।
और परसेंटेज में जानने के लिए आप इसको 100 से मल्टीप्लाई करेंगे। अब जरा कंसेप्ट को समझिएगा। आपका कंक्लूजन ये है कि बिजनेस में इतनी पावर है कि वो हर साल 24 लाख रुपए की इनकम अर्न कर सके। आपने मेरे शब्दों को पकड़ा? बिजनेस 24 लाख रुपए की इनकम अर्न करने की पावर रखता है और इनकम से उसका मतलब है अपने वेरिएबल और फिक्स्ड कॉस्ट को माइनस करने के बाद। लेकिन इस बिजनेस को चलाने के लिए जो कैपिटल इन्वेस्ट हुआ था वो कैपिटल कितना था? आपका जवाब है 1 करोड़ रुपए। इसका मतलब ये जो बिजनेस है ये अपने कैपिटल पर या कैपिटल में होने वाली इन्वेस्टमेंट पर 24% इनकम अर्न करता है। इस बिजनेस का जो पोटेंशियल है वो क्या है कि इसमें आप जितना कैपिटल इन्वेस्ट करते हैं और उसकी मदद से बिजनेस करके एक्सपेंसेस माइनस करके जो इनकम जनरेट होती है वो इनकम आपके कैपिटल का 24% है। मेरे प्यारे बच्चों, आपको फार्मूले का लॉजिक समझ में आया कि नहीं समझ में आया? देखो, मुझे ना इस बात की बड़ी चिंता रहती है कि जब स्टूडेंट कहता ना कि चलो फार्मूले को रट्टा लगा लेंगे, क्या फर्क पड़ता है, तो मैं दिल से दुखी होता हूं साहब। रेशो बिना किसी मतलब के नहीं है, ऐसे नहीं कि कुछ न्यूमरेटर में लिखा कुछ डिनोमिनेटर में लिखा रेशो कैलकुलेट हो गई, यह बात अपने आप में सही नहीं है। तो इसीलिए जरा फार्मूले के लॉजिक को समझिए, न्यूमरेटर ऐसा क्यों है, डिनोमिनेटर ऐसा क्यों है, यह समझना आपके लिए बहुत जरूरी है। तो मैं उम्मीद करता हूं आपको फर्स्ट पॉइंट का मतलब, उसकी कैलकुलेशन, कंक्लूजन, लॉजिकल एक्सप्लेनेशन सब समझ में आ गया है। अब मैं थोड़ा सा आगे बढ़ना चाहूंगा और जरा क्वेश्चन के सेकंड पॉइंट पर आ जाऊं जी। वेरी गुड जी, बहुत अच्छे। We come to requirement number 2। Okay, मैं आपका ध्यान रिक्वायरमेंट नंबर 2 पर ले आता हूं, लेकिन मैं तो क्वेश्चन भूल गया। अरे भैया, रिक्वायरमेंट नंबर 2 क्या थी? एक बार फिर से, क्या हम क्वेश्चन नंबर 7 को स्क्रीन पर ला सकते हैं? हाँ जी, देखिएगा जी, क्वेश्चन नंबर 7 का सेकंड पॉइंट है, does it have favourable financial leverage position? क्या कंपनी की जो फाइनेंशियल लीवरेज पोजीशन है वो फेवरेबल है या अनफेवरेबल है? इसके बारे में आप अपने विचार व्यक्त करें। आपके मन में आएगा कि चलो फाइनेंशियल लीवरेज कैलकुलेट कर लेते हैं, बस यही आपकी सबसे भारी गलती हो सकती है। उसने कब कहा कि आप फाइनेंशियल लीवरेज कैलकुलेट करें? वो तो कहता है फाइनेंशियल लीवरेज की पोजीशन के फेवरेबल या अनफेवरेबल होने के बारे में कुछ कहे। पर ये क्या कंसेप्ट है, हम तो इसके बारे में नहीं जानते, पर कोई बात नहीं साहब, हम हैं ना आपको ये कंसेप्ट समझाने के लिए। सुनिए, Okay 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 हम्म क्या फाइनेंशियल लिवरेज इंटरेस्ट पर किया गया कमेंट है? The answer is yes. क्या फाइनेंशियल लिवरेज इंटरेस्ट पर किया गया कमेंट है? आप कहेंगे यस। अच्छा, अब ये बताओ, इंटरेस्ट देना, लोन लेकर इंटरेस्ट देना अच्छी बात के बुरी बात? लोन लेकर इंटरेस्ट देना अच्छी बात के बुरी बात? आप कहेंगे सर लोन लेना बुरी बात होती है तो इंटरेस्ट देना भी बुरी बात हुई। अरे अगर आप ऐसा कहोगे, अगर फाइनेंशियल मैनेजमेंट का स्टूडेंट ये कहेगा कि लोन लेना बुरी बात होती है, तो फिर किताबों को बंद करिए, फाइनेंशियल मैनेजमेंट की पढ़ाई को छोड़ दीजिए। दुनिया में फाइनेंस फिर है क्या? दुनिया के सारे बैंक क्या कर रहे हैं? लोन देने का काम कर रहे हैं, तो क्या वो गलत काम कर रहे हैं? कैसी बात करते हो भैया? तो लोन लेना अच्छी बात है या बुरी बात है, इसका फैसला होगा कैसे? मैं आपको बताता हूं, मैं आपको बताता हूं, आप मेरे शब्दों को पकड़िएगा आराम से, कोई जल्दबाजी नहीं, कोई जल्दबाजी नहीं। मैं फिर से यहां पर आ गया हूं साहब। मान लीजिए मैंने अपने दोस्त से, मेरे दोस्त का नाम है मिस्टर ए, मैंने अपने दोस्त से सौ रुपए का लोन लिया। सुनिएगा ध्यान से मैं क्या कह रहा हूं। मैंने अपने दोस्त से सौ रुपए का लोन लिया और मैंने कहा कि मैं इस पर तुम्हें दस परसेंट इंटरेस्ट दूंगा। अच्छा, ये तो हो गया इसका एक एस्पेक्ट। अब आप मुझे बताओ मैं सौ रुपए का करूंगा क्या? मैं सौ रुपए को लगाऊंगा अपने बिजनेस में, ठीक है ना। बिजनेस से होगी सेल, बिजनेस के होंगे खर्चे। मान लो बिजनेस से सेल, बिजनेस के खर्चे काटने के बाद मैंने बिजनेस से अट्ठारह रुपए कमा लिए। जब मैंने अट्ठारह रुपए कमाए, पर चूंकि पैसा मेरा नहीं था तो सौ रुपए का दस परसेंट मुझे इंटरेस्ट देना था। तो इंटरेस्ट मुझे कितना देना है? मुझे इंटरेस्ट देना है दस रुपए। तो अगर मैं किसी के आदमी, किसी से भी मैं लोन लेता हूं और मैं उससे जो रुपए कमाता हूं, यानी जो मेरी खुद की अर्निंग है वो मेरी अर्निंग ज्यादा है और इंटरेस्ट का अमाउंट कम है, तो मुझे बताइए मुझे नेट में गेन होगा कि नहीं होगा? तो लोन लेना अच्छी बात है अगर अगर आपकी खुद की अर्निंग, आपकी खुद की अर्निंग किस नाम से जानी जाती है? रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट या रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड के नाम से। अगर आपकी खुद की अर्निंग यानी पैसे को बिजनेस में लगाकर आप कितने परसेंटेज अर्न करते हैं, अगर ये अर्निंग ज्यादा है किसके कंपैरिजन में? रेट ऑफ इंटरेस्ट के कंपैरिजन में, तो इसका मतलब मेरे प्यारे बच्चों लोन लेना बुरी बात नहीं है, लेकिन शर्त क्या है कि रेट ऑफ इंटरेस्ट होना चाहिए कम।
और उस पैसे को बिजनेस में लगाकर आप जो अर्निंग रियलाइज करते हैं वो अर्निंग होनी चाहिए ज्यादा। इसका मतलब मैं अपने आप को एडवांटेज की सिचुएशन में पाऊंगा कि नहीं पाऊंगा? अब मैं आपको फिर से अपने मेन आंसर में ले आता हूं। जब आप कहते हो कि आपके बिजनेस से 24% इनकम होती है, यानी बिजनेस में जो पैसा लगेगा उस पर 24% कमाया जाएगा, वो पैसा इक्विटी शेयर होल्डर का लेकर आओ तो भी 24%, वो पैसा डिबेंचर होल्डर का लेकर आओ तो भी 24%। मेरे प्यारे बच्चों, मैं अगर किसी से लोन लेता हूं और खुद 24% कमाता हूं, पर जिससे लोन लिया अगर मैं उसको इंटरेस्ट दूंगा 10% जैसा कि क्वेश्चन में कहा गया है, तो मुझे एडवांटेज होगा कि नहीं होगा? कितना बढ़िया एक्सप्लेनेशन है साहब। मैं खुद अर्न करता हूं 24% बिजनेस में काम करके, लेकिन बिजनेस में जो लोन का पैसा लग गया उसमें मैं डेप्ट प्रोवाइडर को देता हूं 10%, तो बाकी का जो 14% है उसका मुझे नेट एडवांटेज होगा कि नहीं होगा? आप कहेंगे ऑब्वियसली होगा। इसका मतलब लोन लेकर मैंने कोई बुरा काम नहीं करा, इंटरेस्ट देकर मैंने कोई बुरा काम नहीं करा, अच्छा काम किया है, तो फाइनेंशियल लीवरेज की पोजीशन मेरे लिए फेवरेबल है। तो आप लिखेंगे इस क्वेश्चन में द फाइनेंशियल लीवरेज पोजीशन, लिखेगा the financial leverage position is favourable because, क्योंकि क्योंकि आरओसीई ब्रैकेट में 24%, ROC 24% is more than is more than the rate of interest, the rate of interest on debt capital। और रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना है? 10%। हां, अगर मैं सिचुएशन को रिवर्स कर देता, मैं मार्केट से लोन लेता और इंटरेस्ट देता 10%, पर खुद अपने बिजनेस से कमाता 8%, 9%, 6%, तब मैं कहता कि मैंने लोन लेकर बुरा काम किया है भाई। यहां पर मैंने लोन लेकर कोई बुरा काम नहीं किया है।
आपको एक्सप्लेनेशन समझ में आ चुका है, वेरी गुड जी, बहुत अच्छे। अब जरा आप क्वेश्चन के थर्ड पॉइंट पर आइएगा। क्वेश्चन का थर्ड पॉइंट क्या है जरा बताएं। वो कह रहे हैं कि आप लीवरेजेस कैलकुलेट करके बताएं। हो जाएगा जी, कौन सी बड़ी बात है। पहला लीवरेज कौन सा होता है? डिग्री ऑफ ऑपरेटिंग लीवरेज, यही होता है ना। हम्म, फार्मूला क्या है? Existing contribution divided by existing EBIT. भैया मैंने कुछ गलत तो नहीं पढ़ा दिया आपको? एग्जिस्टिंग सिचुएशन में फिक्स कॉस्ट से पहले डिवाइडेड बाय फिक्स कॉस्ट के बाद। अच्छा जी, अब जरा थोड़ी देर के लिए इनकम स्टेटमेंट में चलें। इनकम स्टेटमेंट से पूछिए कि आपका एग्जिस्टिंग कंट्रीब्यूशन क्या है, आप कहेंगे 30 लाख रुपए, और ईबीआईटी क्या है, आप कहेंगे 24 लाख रुपए। वेरी गुड जी, बहुत अच्छे। 30 लैक्स डिवाइडेड बाय 24 लैक्स। चलिए इधर आइएगा, 30 लैक्स डिवाइडेड बाय 24 लैक्स। अच्छा, आप में से ज्यादातर स्टूडेंट ने इसको कैलकुलेट कर भी लिया होगा, मैं भी इसका आंसर जानता हूं, पर भैया क्लास रिकॉर्ड हो रही है, मुझे बड़ा डर लगता है भैया आंसर कुछ गलत ना हो जाए, इसीलिए हम चेक करने के लिए कैलकुलेटर का इस्तेमाल कर लेते हैं जी। 1.25। अब आप आएंगे फाइनेंशियल लीवरेज की तरफ। इसका क्या फार्मूला होता है? एग्जिस्टिंग ईबीआईटी यानी इंटरेस्ट से पहले डिवाइडेड बाय एग्जिस्टिंग ईबीटी इंटरेस्ट के बाद, ठीक है ना, यही फार्मूला है। अच्छा, एग्जिस्टिंग ईबीआईटी कितना है? 24 lakhs divided by existing EBT कितना है, आप कहेंगे 20 लैक्स। सही है जी। 24 बाय 20, क्या ये हो गया 1.2? क्या ये हो गया 1.2? वेरी गुड जी। अच्छा, अब कंबाइंड लीवरेज भी इसी बहाने कैलकुलेट कर लें। कंबाइंड लीवरेज का फार्मूला क्या होता है? This is existing contribution divided by existing EBT. सही है जी। अच्छा, एग्जिस्टिंग कंट्रीब्यूशन कितना है? एग्जिस्टिंग कंट्रीब्यूशन है 30 लैक्स और एग्जिस्टिंग ईबीटी है आपका 20 लैक्स। 30 लैक्स बाय 20 लैक्स, भाई हमारे हिसाब से ये 1.5 आ गया ना। अगर आप चाहें तो कंबाइंड लीवरेज को दूसरे तरीके से भी कैलकुलेट कर सकते थे, operating leverage multiplied with financial leverage. अगर ऑपरेटिंग लीवरेज है 1.25 और फाइनेंशियल लीवरेज है 1.2, तो दोनों का मल्टीप्लीकेशन आ गया 1.5। सही है ना एकदम? तो क्या हम इस क्वेश्चन में रिक्वायरमेंट नंबर 3 तक की सारी बातों को डील कर चुके हैं? रिक्वायरमेंट नंबर 3 तक की हम सारी बातों को डील कर चुके हैं। वेरी गुड जी। अब मैं आपका ध्यान इस क्वेश्चन के फोर्थ पॉइंट पे लाना चाहूंगा। आ जाएं जी फोर्थ पॉइंट की तरफ। क्वेश्चन का फोर्थ पॉइंट क्या है? क्वेश्चन का फोर्थ पॉइंट यह है, अगर कंपनी की सेल जो कि अभी 75 लैक्स है, कल को अगर 50 लैक्स हो जाती है तो आप बताएं कंपनी का नया ईबीआईटी कितना होगा। ओके जी, वेरी गुड, बड़ी अच्छी बात है। वैसे कंपनी का अभी ईबीआईटी कितना है? कंपनी का अभी ईबीआईटी है 24 लाख रुपए। कंपनी का अभी ईबीआईटी है 24 लाख रुपए, पर वो पूछ रहे हैं कि नया ईबीआईटी कितना होगा। वेरी गुड जी, बड़ी अच्छी बात है। आइएगा रिक्वायरमेंट नंबर 4 को डील करते हैं। आप जरा बताएंगे कि नया सेल्स क्वेश्चन में कितना गिवन है? कितना गिवन है? अरे भाई कितना गिवन है? 50 लैक्स, बड़ी अच्छी बात है। अच्छा, इसमें से हम माइनस कर देते हैं नया वेरिएबल कॉस्ट। देखो क्वेश्चन में तो वेरिएबल कॉस्ट गिवन है, कितना गिवन है? 40 लैक्स, 45 लैक्स गिवन है। पर 45 लैक्स का वेरिएबल कॉस्ट तो तब था ना जब सेल होती थी 75 लैक्स, पर अब सेल कितनी हो चुकी है? अब तो सेल हो चुकी है 50 लैक्स। तो आप ही मुझे बताएं कि अगर सेल 50 लैक्स हो जाए तो वेरिएबल कॉस्ट कितना हो जाएगा? वेरिएबल कॉस्ट कितना हो जाएगा? तो वेरिएबल कॉस्ट हो जाएगा 30 लैक्स। बहुत बढ़िया। जैसे आप 30 लैक्स का वेरिएबल कॉस्ट माइनस करते हैं तो डिफरेंस आ गया कंट्रीब्यूशन, और कितना कंट्रीब्यूशन आ गया? 20 लैक्स।
अच्छा, 20 लैक्स में से हम फिक्स कॉस्ट माइनस कर दें, फिक्स कॉस्ट तो वही रहेगा ना जो कि पहले था, भले ही कंपनी की सेल में गिरावट हो गई हो, पर फिक्स कॉस्ट तो वही का वही रहना चाहिए ना। और कितना रहना चाहिए? That is rupees 6 lakh. इसका मतलब नई सिचुएशन में आपको ईबीआईटी कितना आता हुआ दिख रहा है। आप कहेंगे सर नया ईबीआईटी आ गया 14 लैक्स। मैं उम्मीद करता हूं आपको यह आंसर बड़े अच्छे तरीके से समझ में आ गया। था ही कुछ नहीं इसके अंदर जी, था ही कुछ नहीं इसके अंदर। पर बच्चों मैं आपका दिल तोड़ने वाला एक काम करने वाला हूं, आपका दिल तोड़ने वाला एक काम करने वाला हूं, और वो ये, आप जानते हैं कि अगर पेपर चेक करने वाला ऐसे लाल निशान लगा के काट दे तो इससे आपके दिल में कितना कितना दुख होता है। साहब मेहनत से आंसर किया, वो कहता है ये आंसर गलत है। अच्छा, वो कहता है नहीं आपका आंसर 14 लाख ठीक है, हमें आपके इस नेट आंसर से कोई शिकायत नहीं है, लेकिन आप एक बात बताइए, इस पूरे आंसर में लीवरेज टर्म कहां लिखा हुआ है? भाई आपने ये तो ये आपने तो वेरिफिकेशन कर दिया हमारे आंसर का। अगर आप लीवरेज का चैप्टर नहीं भी पढ़ रहे होते, कोई और चैप्टर भी पढ़ रहे होते तो भी आप ऐसे आंसर दे देते। ये नहीं चलेगा, ये ना चलबो। बात सिर्फ इतनी सी है, आप अपने आंसर में लीवरेज शब्दों का प्रयोग करो। ये क्या आंसर है भैया, ये नहीं चलेगा, ये नहीं चलेगा। तो इसका मतलब मुझे इस क्वेश्चन का आंसर देना है, पर मुझे लीवरेज से मदद चाहिए। एक बार फिर से सोचिए, सवाल क्या है? सवाल है अगर सेल इतनी हो जाए तो ईबीआईटी कितना हो जाएगा? तो ऐसा कौन सा लीवरेज है जो सेल्स और ईबीआईटी में रिलेशनशिप एस्टेब्लिश करता है? ऐसा कौन सा लीवरेज है जो सेल्स और ईबीआईटी में रिलेशनशिप एस्टेब्लिश करता है? उस लीवरेज का नाम है ऑपरेटिंग लीवरेज, है ना? तो ऑपरेटिंग लीवरेज की मदद लीजिए और अपना आंसर दीजिए। ऑपरेटिंग लीवरेज की मदद लीजिए और आंसर दीजिए। अब मैं आपको फोर्थ पॉइंट का परफेक्ट आंसर लिखवा कर दे रहा हूं। हम्म, आप लिखेंगे we know that DOL is equal to percentage change in EBIT divided by percentage change in sales. पहले आपने अपनी बात को ऐसे लिखा, ओके। हम ऑलरेडी ऑपरेटिंग लीवरेज कितना कैलकुलेट कर चुके हैं, आपने अभी अभी ऑपरेटिंग लीवरेज 1.25 बताया है ना, 1.25 बताया। As computed above implies that, इसका क्या मतलब लिया जाए, 1% change in sales will produce 1.25 percentage change in EBIT. एकदम परफेक्ट स्टेटमेंट है जी। अगर सेल में चेंज हो जाए 1% तो ईबीआईटी में चेंज होगा 1.25 परसेंटेज। हम्म। फिर आप लिखेंगे existing sales 75 lakhs, very good. Proposed sales 50 lakhs, ठीक है। Decrease in sales 25 lakhs, सही है ना। Percentage decrease in sales, hmm, okay okay, 75 lakhs में से, अ, 25 लैक्स कम हो गया, इसका मतलब परसेंटेज डिक्रीज इन सेल्स हो गया 33.33। हालाँकि आपका कैलकुलेटर तो कह रहा है कि बड़े सारे 3 लिख लीजिए, आपका कैलकुलेटर कह रहा है बड़े सारे 3 लिख लीजिए, लेकिन मेरे ख्याल से हम अप्रोक्सीमेटली 33.33 लिखें तो चलेगा ना। ओके, कोई इसमें कंफ्यूजन वाली बात नहीं है। Very good. सो Percentage decrease in EBIT will be. आपने अभी अभी कंक्लूजन दिया है सेल अगर एक परसेंट चेंज हो जाए तो ईबीआईटी में चेंज होता है 1.25 परसेंटेज। आप कहते हो कि सेल डिक्रीज हुआ है 33.33 परसेंटेज, इसका मतलब ईबीआईटी कितना डिक्रीज हो जाना चाहिए। कितना सिंपल सा मैथमेटिकल कैलकुलेशन है। जब आप इसको कैलकुलेट करते हैं तो मेरे प्यारे स्टूडेंट्स क्या ये आता है 41.6625 परसेंटेज। मुझे तो यही दिख रहा है जी, आप देख सकते हैं 1.25 मल्टीप्लाइड विद 33.33, ये मुझे दिखा 41.6625 परसेंटेज। सही है ना? बहुत अच्छी बात है जी। अच्छा ये बताइएगा थोड़ी देर के लिए, आपका पुराना ईबीआईटी कितना था? आपका पुराना ईबीआईटी था 24 लैक्स, आपका पुराना ईबीआईटी था 24 लैक्स। वेरी गुड जी। तो अब हम क्या करें, फाइनल कंक्लूजन पेश करें। न्यू ईबीआईटी, आप कहेंगे पुराना ईबीआईटी था 24 लैक्स, ये हमारा एग्जिस्टिंग है। अच्छा जी, अच्छा सेल हमारी गिर गई है 33.33 परसेंटेज, तो ईबीआईटी कितना रिड्यूस हो जाना चाहिए? 41 point, forty one point double six two five percentage. ठीक है जी, 24 लैक्स माइनस, आइए कैलकुलेट कर लेते हैं 41.6625 परसेंटेज ऑफ 24 लैक्स। बच्चों मेरा कैलकुलेटर बता रहा है nine lakh ninety nine thousand nine hundred, पर मैं जानबूझकर 100 रुपए का एडजस्टमेंट करूंगा और मैं माइनस करूंगा 10 लाख रुपए, और जब मैं 10 लाख माइनस करूंगा तो मेरा फाइनल आंसर आ जाएगा 14 लाख रुपए। और मेरे ख्याल से वेरिफिकेशन में मैं पहले ही बता चुका था कि मेरा आंसर है 14 लैक्स।
इस पर मुझे मालूम है साहब, अगर मैं आपके सामने अभी होता, ये तो डिजिटल मोड का फायदा है कि अभी मैं आपके सामने नहीं हूं, तो आप मेरी गर्दन पकड़ लेते साहब। आप कहते सर आपने बैठे बिठाए सौ रुपए की हेरा फेरी कर दी साहब, आपने दस लाख रुपए माइनस कर दिए जबकि वो थे नौ लाख निन्यानवे हजार नौ सौ रुपए। सौ रुपए का घपला आपने हमको सिखा दिया। अच्छा, इससे पहले कि मैं इसका जवाब दूं, मैं आपसे एक छोटी सी बात पूछूं। मान लो आपने किसी आदमी से एक करोड़ रुपए लेने, कितने? एक करोड़ रुपए। वो आदमी आपको एक करोड़ रुपए बैग में भरकर कैश देने के लिए आया, आपने नोट काउंट करे। जब आपने नोट काउंट करे ना तो सौ रुपए कम थे। कितने? सौ रुपए। तो बताओ आपका रिएक्शन क्या होगा साहब? मैं आप ही से पूछ रहा हूं साहब, आप अपने दोस्त को क्या कहोगे साहब? आप यही कहोगे ना, अरे छोड़ यार, सौ रुपए क्या फर्क पड़ता, एक करोड़ में सौ रुपए कम रह भी गए तो की फर्क पड़ता है। आपका ये रिएक्शन होगा कि नहीं होगा? लेकिन अगर आपको आपने दोस्त से लेने होते पांच सौ रुपए, वो आपको वापस करने के लिए आया, उसने चार सौ रुपए दिए, सौ रुपए नहीं दिए, अब आप कहोगे कि दोस्ती गई भाड़ में, पांच सौ में सौ रुपए माफ नहीं करता मैं। इसका मतलब जब मामला करोड़ों में होता है तो क्या सौ दो सौ रुपए की कोई अहमियत होती भी है? अच्छा, अब मैं यहां आता हूं, सवाल ये उठता है कि ये मेरे आंसर में फर्क क्यों आ गया। मैं आपको अभी बता देता हूं साहब फर्क क्यों आया, उसका रीजन साफ है। ये आपने 33.33 परसेंटेज पे रोका था, जबकि आपका कैलकुलेटर कहता था 33.33333333। आप थोड़ी देर के लिए अपने कैलकुलेटर में जितने पॉसिबल थ्री होते हैं सारे के सारे टाइप कर लो, फिर सोचो ये परसेंटेज कितना आता। तो जानते हैं ये परसेंटेज कितना आ रहा है? ये जो आपने मुझे 41.6625 बताया है ना, तब यही परसेंटेज आता 41.67 परसेंटेज, ये भी अप्रोक्सीमेटली होता, मैं दावे के साथ कह रहा हूं। और जब आप 41.67 परसेंटेज कैलकुलेट करते हैं तो आंसर 10 लाख के आसपास आ रहा है, तो भी इसमें 80 रुपए का फर्क आ गया। <laughs> तो इसलिए जरा मेरी बात को समझो, जैसे जैसे फिगर बड़ी होती जाती है वैसे वैसे उसमें अप्रोक्सीमेशन का असर आता जाता है। और हम आपसे इस लेवल पर एक्सपेक्ट करते हैं कि आप इन बातों को बहुत ज्यादा सीरियसली नहीं लेंगे। आप कहेंगे कि करोड़ों का खेल चल रहा होता है और 100-200 रुपए का फर्क आ जाए तो हमको इस लेवल पर ऐसी छोटी बातें नहीं करनी चाहिए, या यूं कह सकते हैं कि बड़े बड़े शहरों में ऐसी छोटी छोटी बातें होती ही रहती हैं। चलो भैया, ऐसा है, बहुत हो गया। अब मैं आपका ध्यान ओके जी अगले क्वेश्चन की तरफ लाना चाहूंगा और अगला क्वेश्चन मेरे हिसाब से पेज नंबर 1.9 पर है, क्वेश्चन नंबर 8। क्वेश्चन नंबर 8, चलो भैया स्क्रीन पर आ जाओ। क्वेश्चन नंबर 8 जो पेज नंबर 1.9 पर है, आइए इस क्वेश्चन को पढ़ लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 8, हाँ जी, the following information is available for a concern for the year ended on 31 March 2016। Okay, आपको सेल्स गिवन है, फिक्स कॉस्ट गिवन है, वेरिएबल कॉस्ट, डेप्ट, ठीक है जी। इक्विटी आपको गिवन है 50 लाख रुपए, income tax rate 35%, selling price per unit rupees 80। सारी बातें आपके सामने हैं। वो कहते हैं पहला काम आप ये करें कि आप कंपनी की इनकम स्टेटमेंट बनाकर बताएं, दूसरा काम आप ये करें कि आप ऑपरेटिंग, फाइनेंशियल और कंबाइंड लीवरेजेस कैलकुलेट करके बताएं, तीसरा काम आप ये करें कि आप कंपनी का return on investment ROI, ROCE calculate करके बताएं, चौथा काम आप ये करें बताएं how much of the company sales have to come down so that earnings of the company before tax, earnings of the company before tax जिसको क्या आप ईबीटी कहते हैं, earnings of the company before tax comes down to zero. बढ़िया क्वेश्चन है ना। चलिए जी क्वेश्चन को स्क्रीन से हटाते हैं और आइए शुरू करते हैं answer to question number 8, ठीक है ना। अच्छा जी, पहली रिक्वायरमेंट क्या है, वो आपसे क्या कैलकुलेट करने को कह रहे हैं? आपका जवाब इनकम स्टेटमेंट। इनकम स्टेटमेंट में आप फटाफट रेलिवेंट कॉलम्स बना लें, एक पर्टिकुलर्स और दूसरा अमाउंट। Very good. आप इनकम स्टेटमेंट की शुरुआत कहां से करेंगे? सेल से। सेल्स हमको यह कहा जा रहा है कि आप टोटल 1 लाख यूनिट बेचते हैं। क्या यह लिखा हुआ है कि हम टोटल 1 लाख यूनिट बेचते हैं? अच्छा, एक यूनिट का सेलिंग प्राइस बताएंगे रुपीस 80, ठीक है जी। तो टोटल सेल वैल्यू कितनी हो गई? 80 लैक्स। अच्छा जी, आप सेल्स वैल्यू में से आप वेरिएबल कॉस्ट माइनस करें। वेरिएबल कॉस्ट का क्वेश्चन का मैसेज है 55% ऑफ सेल्स।
ओके जी, 55% ऑफ सेल्स कितना आ गया जी? 44 लैक्स। ठीक है, 44 लैक्स आपने इसमें से डिडक्ट किया। ऐसा करने से आपको कंट्रीब्यूशन कितना पता चल गया? 36 लैक्स। जैसी कंट्रीब्यूशन की फिगर आपके हाथ में आ गई, अब आपका दिमाग ये सोचने लगा कि जी इसमें से क्या माइनस करा जाए। जवाब आया कि फिक्स कॉस्ट माइनस कर देते हैं, ऐसा करके हमको ईबीआईटी पता चल जाएगा ना। फिक्स कॉस्ट हमको गिवन है ट्वेल्व लाख सिक्सटी थाउजेंड, सही है जी। तो डिफरेंस आ गया ट्वेंटी थ्री लैक्स फोर्टी थाउजेंड, और ये आपने क्या कैलकुलेट कर लिया? EBIT, very good. Interest on डेप्ट कैपिटल माइनस कर दिया जाए, कर देते हैं जी। डेप्ट कैपिटल आपके पास है कितना? 54 लैक्स। अच्छा, रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना है? 10%, तो 54 लैक्स और उसका 10%, क्या ये हो गया five lakh forty thousand. Five lakh forty thousand deduct करें, आपको पता चलेगा अर्निंग बिफोर टैक्स 18 लैक्स, सही है जी। इनकम टैक्स रेट आपको गिवन है 35%, ठीक है, टैक्स 35% इसमें से डिडक्ट कर दिया जाए, 18 लैक्स और उसका 35%, तो ये आ गया जी आपका six lakh thirty thousand. Six lakh thirty thousand आपने डिडक्ट किया तो ये आ गया eleven lakh seventy thousand. This is the amount of earning after tax. Very good. ये आपने अर्निंग आफ्टर टैक्स कैलकुलेट कर लिया ना। हम्म। अच्छा, अभी तक किसी क्वेश्चन में प्रेफरेंस कैपिटल या प्रेफरेंस डिविडेंड नहीं आया है। बच्चों, मैं भी उस सिचुएशन का अभी तक इंतजार कर रहा हूं कि प्रेफरेंस कैपिटल की सिचुएशन को कैसे हैंडल किया जाता है, यह मैं आपको पढ़ाऊं। इसलिए प्रेफरेंस कैपिटल के बारे में थोड़ी देर के लिए आप मत सोचें, बाद में सिचुएशन ऑटोमेटिकली आ जाएगी। आप तो मुझे ये बताएं कि नंबर ऑफ इक्विटी शेयर कितने हैं, क्योंकि हमको ईपीएस कैलकुलेट करना है ना। तो आइए ईपीएस कैलकुलेट कर लेते हैं। आप कहेंगे अर्निंग आफ्टर टैक्स है eleven lakh seventy thousand, very good.
अच्छा, इक्विटी कैपिटल आपको कितना गिवन है? 50 लैक्स, एक शेयर 10 रुपए का। तो मेरे प्यारे बच्चों नंबर ऑफ इक्विटी शेयर्स हो गए 5 लाख। आप 5 लाख इक्विटी शेयर से डिवाइड करिए, आपको क्या पता चलेगा? आपको पता चलेगा ईपीएस। 11,70,000 के बिजनेस ने कमाई करी, 5 लाख लोगों में वो बटेगी, तो हर एक के हिस्से में क्या आ गया? हर एक के हिस्से में आ गया 2.34, 2.34 आ गया जी, 2.34 आ गया। तो क्वेश्चन की पहली रिक्वायरमेंट हमारी तरफ से हो चुकी है। हम लोगों ने इनकम स्टेटमेंट को बड़े सही ढंग से कैलकुलेट कर लिया, बना लिया, और ईपीएस भी हमने कैलकुलेट कर लिया, और ईपीएस था 12.34। Very good. अच्छा बच्चों, अब मैं आपका ध्यान इस क्वेश्चन के सेकंड पॉइंट पे लाना चाहूंगा। तो क्वेश्चन के सेकंड पॉइंट पर आ जाएं। वेरी गुड जी, क्वेश्चन के सेकंड पॉइंट पर आ जाते हैं। यहां तक आप लोग कॉपी कर चुके हैं। क्वेश्चन के सेकंड पॉइंट के लिए क्या मैं अपना पेज बदल सकता हूं? हाँ जी साहब, ऐसा हो सकता है। आइएगा जी, सेकंड पॉइंट। सेकंड पॉइंट के लिए वो कहते हैं कि आप लिवरेजेस कैलकुलेट करें। ठीक है जी, आइए पहले कैलकुलेट करते हैं ऑपरेटिंग लीवरेज, जिसका फार्मूला होता है existing contribution divided by existing EBIT. सही है जी। फिर उसके बाद आप कैलकुलेट करना चाहेंगे फाइनेंशियल लीवरेज, इसका फार्मूला हो गया existing EBIT divided by existing EBT. तो पहले आपने फार्मूले लिख लिए। अब कंट्रीब्यूशन कहां है, जरा पिछले पेज पर वापस आए। कंट्रीब्यूशन है 36 लैक्स, ईबीआईटी है 23 lakh 40,000। Okay, 36 lakhs and 23 lakh 40,000, 23 lakh 40,000 divided by, अच्छा जी ईबीटी के लिए फिर से चलते हैं पिछले पेज पर। ईबीटी है हमारे पास 18 लैक्स। वेरी गुड जी, 18 लैक्स। कर लें कैलकुलेट। ठीक है जी, ये आ गया 1.5385 अप्रोक्सीमेटली।
1.5385 अप्रोक्सीमेटली, सही है जी। और फाइनेंशियल लिवरेज आपका आ गया 1.3, ठीक है जी। चलिए आइए कंबाइंड लीवरेज कैलकुलेट कर लेते हैं, जिसका एक फार्मूला तो हो गया कंट्रीब्यूशन डिवाइडेड बाय ईबीटी, सही है जी। कंट्रीब्यूशन आप ऊपर से पिक करें 36 लैक्स, ईबीटी आप जानते ही है 18 लैक्स, तो ये तो सीधे ही आ गया, द आंसर इज 2। अच्छा बच्चों, लीवरेजेस कैलकुलेट करना अब तो बहुत आसान है आप लोगों के लिए। अल्टरनेटिवली आप कंबाइंड लीवरेज को कैसे कैलकुलेट कर सकते थे? Operating leverage multiplied with financial leverage, 1.5385 multiplied with 1.3। अच्छा जी, आप देखेंगे ये एग्जैक्ट 2 तो नहीं आया है, मेरा कैलकुलेटर कहता है 2.00005। अरे भैया 2 ही हुआ ना ये। तो हमारी तरफ से लिवरेजेस कैलकुलेट हो गए, क्वेश्चन की सेकंड रिक्वायरमेंट पूरी हो गई ना। अब जरा थर्ड पॉइंट पर आइएगा, क्या चाहते हो थर्ड पॉइंट में आपसे? वो आपसे पूछ रहे हैं रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट, जिसका दूसरा नाम रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड। अब तो इसके फार्मूले के बारे में अच्छी खासी अंडरस्टैंडिंग हम लोगों की डेवलप हो चुकी है। फार्मूला क्या होता है भाई? दिस इज ईबीआईटी, यानी आप कितना प्रॉफिट कमाते हैं अपने बिजनेस की मेन एक्टिविटी से, and it is to be divided by capital employed in the business. Very good. और परसेंटेज में जानने के लिए ऑब्वियसली आप इसको 100 से मल्टीप्लाई करेंगे। अच्छा, ये जो बिजनेस है, आप इस बिजनेस से कितना प्रॉफिट अर्न कर लेते हैं? अच्छा जी, प्रॉफिट हो गया आपका ईबीआईटी यानी 23 लैक्स 40,000। वेरी गुड जी, डिवाइडेड बाय कैपिटल एम्प्लॉयड। हमको यह कहा गया है कि बिजनेस में जो डेप्ट है वो 54 लैक्स का है, ठीक है जी। जो डेप्ट कैपिटल है वो 54 लैक्स का है। अच्छा, और बिजनेस में जो इक्विटी कैपिटल है वो 50 लैक्स का है।
multiplied with 100। इसका मतलब आपके बिजनेस में जो टोटल कैपिटल हो गया 54 लैक्स डेप्ट और 50 लैक्स इक्विटी, मेरे हिसाब से ये 1 करोड़ 4 लैक्स हो गया जी, 1 करोड़ 4 लाख। अच्छा जी, इनकम है 23 लाख 40,000 डिवाइडेड बाय 1 करोड़ 4 लैक्स। तो हमारे हिसाब से कंपनी का अर्निंग पोटेंशियल है 22.5%। कंपनी का अर्निंग पोटेंशियल है 22.5%, आप चेक कर सकते हैं। वेरी गुड जी। अच्छा, अब हम <clears throat> क्वेश्चन का फर्स्ट पार्ट हो चुका है, सेकंड पार्ट हो चुका है, थर्ड पार्ट हो चुका है। अब हम इस क्वेश्चन के फोर्थ पॉइंट पर आ जाएं जी। क्या है क्वेश्चन का फोर्थ पॉइंट? क्वेश्चन का फोर्थ पॉइंट ये है, आ, एक बार फिर से मैं स्क्रीन पर ले आता हूं जी क्वेश्चन के फोर्थ पॉइंट को। हाँ जी, <clears throat> क्वेश्चन का फोर्थ पॉइंट ये रहा जी, how much of the company sales have to come down so that earnings of the company before tax comes down to zero. आप मुझे एक बात बताएं, कौन से दो वेरिएबल्स को कंपेयर करने की बात कही जा रही है? एक है सेल्स और दूसरा कौन सा है? Earnings of the company before tax. आप इसको ईबीटी भी कह सकते हैं। अब जरा आप अपने दिमाग पर थोड़ा सा जोर डालिए और मुझे बताइए कि सेल्स और ईबीटी में, सेल्स और ईबीटी में कौन से लीवरेज के द्वारा रिलेशनशिप डेवलप किया जाता है? आप कहेंगे उस लीवरेज का नाम है कंबाइंड लीवरेज। तो मुझे कंबाइंड लीवरेज से मदद मांगनी पड़ेगी। ठीक है जी। सवाल मेरे से पूछा जा रहा है कि मैं ये चाहता हूं कि कंपनी का अर्निंग बिफोर टैक्स जीरो कर दिया जाए। अच्छा, किसी चीज को जीरो कैसे किया जाता है? अगर आप उससे जितना है सब छीन लो तो जीरो हो गया, यानी उसका 100% उससे छीन लो। तो आप हमसे ये चाहते हैं कि कंपनी के अर्निंग बिफोर टैक्स को 100% रिड्यूस कर, 100% उसका सारा का सारा छीन लिया जाए, यानी ईबीटी को 100% रिड्यूस करना है। अगर ईबीटी को 100% रिड्यूस करना है तो उसके लिए सेल कितने रिड्यूस होनी चाहिए? कुल मिलाकर यह सवाल हमारे सामने आता है जी। वेरी गुड जी, बड़ी अच्छी बात है। चलिए अब हम आते हैं अपने मेन आंसर की तरफ। अब सिचुएशन को जरा समझिएगा। आपकी एग्जिस्टिंग सिचुएशन में सेल कितनी है? 80 लाख रुपए। आपकी एग्जिस्टिंग सिचुएशन की variable cost, contribution, EBIT, EBT, ये सारी बातें आप समझ चुके हैं। और आपने अभी थोड़ी देर पहले कंबाइंड लीवरेज कैलकुलेट किया था टू, और मैं उस कंबाइंड लीवरेज की मदद मांगूँगा। वेरी गुड जी। चलिए आइए शुरू करते हैं इस क्वेश्चन का फोर्थ पॉइंट का आंसर। आप पहली लाइन क्या लिखेंगे? DCL is equal to, चलिए शाबाश लिखिएगा, percentage change in EBT divided by percentage change in sales. तो पहले आपने कंबाइंड लीवरेज के फार्मूले को लिखा, सही है। आप ऑलरेडी कैलकुलेट कर चुके हैं कि कंबाइंड लीवरेज है two, so DCL of two as computed above implies that 1% change in sales will produce 2% change in EBT. एकदम परफेक्ट स्टेटमेंट है जी। सेल का एक परसेंटेज चेंज ईबीटी का दो परसेंटेज चेंज ले आएगा, बहुत बढ़िया बात है जी। इन द गिवन केस, जो केस हमारे सामने है, जो केस हमारे सामने है, the intention, the intention is to decrease EBT by 100%. हम चाहते हैं कि ईबीटी को 100% डिक्रीज कर दिया जाए। अच्छा, सेल का एक परसेंट, ईबीटी का दो परसेंट, उधर मुझे दो परसेंट डिक्रीज नहीं सौ परसेंट डिक्रीज करना है, तो सेल का डिक्रीज उसका आधा होना चाहिए ना। So The amount of sales, the amount of sales must get decreased by, must get decreased by half of 100%, that is 50%। तो ये काम हो जाएगा, शर्त यह है कि आपकी सेल भी 50% रिड्यूस हो जानी चाहिए। इसका मतलब सीधा डबल का रिलेशनशिप है ना, सेल का एक, ईबीटी का दो। तो सेल अगर 50% रिड्यूस हो जाए तो ईबीटी ऑटोमेटिकली 100% रिड्यूस हो जाएगा, और 100% रिड्यूस होने के केस में जो ईबीटी है वो जीरो के लेवल पर ऑटोमेटिकली पहुंच जाएगा। आप चाहें तो अपने इस आंसर को वेरीफाई कर सकते हैं, वेरिफिकेशन क्वेश्चन में पूछा नहीं है, और जब तक वेरिफिकेशन ना पूछा हो आपको वेरिफिकेशन नहीं बताना है। फालतू में साहब इतना टाइम हमारे पास भी नहीं है, जो समय है उसके अंदर खाली उसी सवाल का जवाब दिया जाए जो आपसे पूछा गया। ठीक है जी, तो हमारी तरफ से ये क्वेश्चन नंबर 8 का आंसर हो गया। मेरे प्यारे बच्चों, अब तक लगभग एक घंटे की क्लास हो चुकी है और इसमें मैंने आपको दो प्रैक्टिकल क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 7 और क्वेश्चन नंबर 8 करवा कर दे दिए हैं। अभी तक की क्लास में हम लोगों ने return on investment, return on capital employed के कंसेप्ट को बड़े अच्छे लेवल पर लाकर समझा। अब यहां पर मैं ऑपरेटिंग लीवरेज के कंसेप्ट में थोड़ा सा चेंज करूंगा, फाइनेंशियल लीवरेज के कंसेप्ट में मैं थोड़ा सा चेंज करूंगा। लीवरेज एनालिसिस की स्टडी अब थोड़े अगले पड़ाव की तरफ बढ़ेगी और जो नया कंसेप्ट, जो नई सिचुएशन मैं आपके सामने लाना चाहूंगा, उस सिचुएशन के लिए मैं आपके सामने पेश करना चाहता हूं क्वेश्चन नंबर 5। आपको क्वेश्चन पढ़ते ही पता चल जाएगा कि मैं कौन सी नई बात आपके सामने लाना चाहता हूं। तो आइए हम लोग पढ़ लेते हैं क्वेश्चन नंबर 5, जो कि हमारी बुक में पेज नंबर 1.8 पर ही है। क्वेश्चन नंबर 5 देखिए, इसमें आपको इनकम स्टेटमेंट गिवन है, सेल्स गिवन है, वेरिएबल कॉस्ट गिवन है, contribution, fix cost, EBIT minus interest. आप कहेंगे सर इसमें कुछ नया नहीं, हमने जितने भी क्वेश्चन करे हैं अब तक उसमें इनकम स्टेटमेंट एग्जिस्टिंग लेवल पर दिया ही जाता है। आपने भी हमको एग्जिस्टिंग सिचुएशन की इनकम स्टेटमेंट गिवन है, इसकी मदद से हम बड़े आराम से लेवरेजेस कैलकुलेट कर सकते हैं, इसमें कुछ नया नहीं है। सही बात है, इसमें कुछ नया नहीं है, लेकिन नया क्या है आपके सामने पेश है। देखो, they say what, compute operating leverage, okay, no problem about that, and give your comments in context of business risk. मैं ऑपरेटिंग लीवरेज के कंसेप्ट को अब आगे बढ़ाऊंगा और यह बताऊंगा कि उसका बिजनेस रिस्क से क्या लेना देना है और मुझे बिजनेस रिस्क पर एक डिटेल डिस्कशन इसके बहाने करना होगा। Then they say compute financial leverage and give your comments in context of financial risk. Very good. And last they say compute combined leverage and give your comments in context of total risk. मेरे प्यारे बच्चों, क्वेश्चन तो एक बहाना होता है। क्वेश्चन के सहारे, क्वेश्चन के बहाने हमें आपको एक कंसेप्ट पढ़ाना होता है। तो क्वेश्चन नंबर फाइव पढ़ाने का बहाना क्या है? क्वेश्चन नंबर फाइव आपको पढ़ाने का हमारा ऑब्जेक्टिव क्या है? कि हम आपको इंट्रोड्यूस कर सके इन तीन कंसेप्ट से, और वो तीन कंसेप्ट है बिजनेस रिस्क, फाइनेंशियल रिस्क और टोटल रिस्क। ये क्या है, आइए जी प्रैक्टिकली सॉल्व करेंगे और उसके बाद इसके ऊपर डिटेल डिस्कशन भी करेंगे। वेरी गुड जी, बहुत अच्छे। आइए शुरू करते हैं आंसर टू क्वेश्चन नंबर फाइव, और उसमें रिक्वायरमेंट नंबर वन, डीओएल फार्मूला है existing contribution and get it divided by existing EBIT। ठीक है ना? वेरी गुड जी, बहुत अच्छे। एग्जिस्टिंग कंट्रीब्यूशन आपको कितना, भाई आप देखिए इनकम स्टेटमेंट में कंट्रीब्यूशन कितना है, नाइन लाख। अच्छा जी, उसमें से फिक्स कॉस्ट माइनस हो गई तीन लाख, ईबीआईटी कितना आ गया, छह लाख। तो इसको डिवाइड करते ही आपके पास रेशो आ गई वन पॉइंट फाइव। आप एक काम करेंगे, क्या इसको लिख सकते हैं आप वन पॉइंट फाइव रेशो वन? आप इसको लिख लीजिएगा वन पॉइंट फाइव रेशो वन। ठीक है जी, वन पॉइंट फाइव रेशो वन।
अच्छा, यहां से अब हम <clears throat> बिजनेस रिस्क के कमेंट पर आना चाहते हैं। <clears throat> बच्चों, अब आप ना अंडरस्टैंडिंग का लेवल थोड़ा सा बदलिएगा, आने वाले सभी क्वेश्चन में ऐसा होगा। ये 1.5 रेशो 1 का मतलब क्या है, पकड़ेगा मेरे कंसेप्ट्स को। अगर 1.5 है इनकम बिफोर फिक्स्ड कॉस्ट, अगर 1.5 है income of the company before fixed cost, तो बताइए 1 क्या है? 1 है income of the company after fixed cost. सही बात है ना, कंसेप्ट समझे? अगर आप फिक्स कॉस्ट से पहले कमाते हैं 1.5, तो फिक्स कॉस्ट के बाद आप कमाते हैं 1। तो जरा सोच के बताइएगा कि 0.5 क्या है। 0.5 क्या है? आप कहेंगे 0.5 है burden of fixed cost, 0.5 है बर्डन ऑफ फिक्स्ड कॉस्ट। अच्छा, इसका मतलब डेढ़ रुपए कमाओ, 50 पैसे का फिक्स्ड कॉस्ट और फिक्स्ड कॉस्ट के बाद एक रुपया। वेरी गुड जी, मजा आ गया साहब। मान लो कंपनी ये कहती कि हमारा लीवरेज है 1.8 रेशो 1, तो इसमें फिक्स्ड कॉस्ट का बर्डन कितना हो गया? दोनों का डिफरेंस 0.8, ठीक है ना। अगर मैंने लीवरेज बड़ा कर दिया तो क्या फिक्स्ड कॉस्ट का बर्डन ज्यादा हो गया? बोलो हाँ, यस। ओके, 2.5 रेशो 1 फिक्स कॉस्ट का बर्डन हो गया, इन दोनों का डिफरेंस 1.5। और फिक्स कॉस्ट का बर्डन मेरा बिजनेस रिस्क क्यों है? क्योंकि अगर मेरा बिजनेस बुरी कंडीशन में भी आ जाए तो भी मुझे फिक्स कॉस्ट नाम का खर्चा करना ही पड़ेगा, यह मेरा बिजनेस रिस्क है। मेरे प्यारे बच्चों, कोरोना वायरस के दौरान ऐसे बड़े सारे दुकानदार थे, बड़े सारे शोरूम ओनर्स थे जो कहते थे कि सेल हो गई बंद, पता नहीं सेल कब शुरू होगी, लेकिन बिल्डिंग का रेंट, शोरूम का रेंट देना पड़ रहा है, सैलरी देनी पड़ रही है। इसका मतलब फिक्स कॉस्ट नाम का बर्डन उनको तंग करता है। ये जो फिक्स कॉस्ट का बर्डन है इसको बोलते हैं बिजनेस रिस्क। और जो बिजनेस रिस्क है वो हमको ऑपरेटिंग लीवरेज के माध्यम से पता चलता है। आप ऐसा मान सकते हैं, आप ऐसा मान सकते हैं कि ऑपरेटिंग लीवरेज में 1.5 और 1, ये इन दोनों का जितना बड़ा डिफरेंस होता जाएगा, जितना बड़ा डिफरेंस होता जाएगा, बिजनेस का रिस्क उतना बड़ा होता जाएगा। यही अगर मान लीजिए ये लीवरेज होता 1.1 रेशो 1, तो आप कहते हैं कि इस बिजनेस में फिक्स कॉस्ट का बर्डन बड़ा छोटा सा है, और वो कितना है? सिर्फ 10 पैसे, एक रुपए 10 पैसे में बस 10 पैसे। तो आपको फिक्स कॉस्ट का बर्डन कम लगता कि नहीं? जैसे जैसे लीवरेज बड़ा होता जाएगा फिक्स कॉस्ट का बर्डन भी बहुत ज्यादा बड़ा होता जाएगा। मेरे ख्याल से इतनी सारी बातें आपको समझ में आ गई हैं। अब हम एक काम करें, ये सारी बातें लिख ले भाई। देखो, समझना अपनी तर-, अपनी जगह और लिखना अपनी जगह। अब हमको ये सारी बातें जो हैं समझने के बाद लिख भी लेनी चाहिए। तो आओ मेरे प्यारे बच्चों, इन सबको लिखने का काम शुरू करते हैं। वेरी गुड, लिखिएगा कमेंट्स। कमेंट्स में आप क्या लिखेंगे? DOL of 1.51 implies that, इसका क्या मतलब है? Implies that if income before fixed cost, if income before fixed cost is rupees 1.5, the burden of fixed cost, the burden of fixed cost is rupees 0.5 and income after fixed cost is rupee 1. पहले तो आपने ये जो रेशो आपने कैलकुलेट करी थी 1.5 रेशो 1, आपने इसका मतलब समझाया कि फिक्स कॉस्ट से पहले की इनकम अगर 1.5 रुपए है तो फिक्स कॉस्ट के बाद की इनकम 1 रुपया है, बीच में 50 पैसे फिक्स कॉस्ट का बर्डन हो गया भाई। हम्म, फिर आप लिखेंगे if DOL is kept at या मेंटेन्ड एट हाई लेवल, मान लीजिए ऑपरेटिंग लीवरेज ये है, ये ज्यादा है, ये 2 रेशो 1 है, 3 रेशो 1 है, 7 रेशो 1 है, 10 रेशो 1 है, यानी आप कुछ बड़े लीवरेज रेशो का एग्जांपल लें। It indicates, it indicates high level of, high level of burden of fixed cost and it indicates high level of burden of fixed cost and it implies that it implies that high level of business risk, high level of business risk is associated. High level of business risk is associated. ठीक है ना? तो अगर ये लीवरेज बड़ा होगा इसका मतलब फिक्स कॉस्ट का बर्डन ज्यादा है और इस बिजनेस के साथ जो बिजनेस रिस्क का फैक्टर है वो थोड़े बड़े लेवल पर चला जाता है। Accordingly, accordingly if DOL is kept at low level, अगर आप ऑपरेटिंग लीवरेज को लो लेवल पर रखते हैं, इट इंडिकेट्स, उसी लैंग्वेज का हम इस्तेमाल कर लेते हैं, इट इंडिकेट्स, ये क्या इंडिकेट करता है? Low level of, it indicates low level of burden of fixed cost. इसका मतलब फिक्स्ड कॉस्ट का जो बर्डन है उसका लेवल लो है। And it implies that, it implies that low level of business risk is associated. Very good जी, बड़ी अच्छी बात है। तो बच्चों इस तरीके से हमने क्वेश्चन नंबर फाइव के फर्स्ट पॉइंट के माध्यम से ये जानने की कोशिश करी कि बिजनेस रिस्क जो होता है वो फिक्स कॉस्ट को इंडिकेट करता है, और हमने ये बताया कि ऑपरेटिंग लीवरेज जितना बड़ा होता जाएगा बिजनेस में फिक्स कॉस्ट का इंडिकेशन भी उतना बड़ा होता जाएगा।
और ऑपरेटिंग लीवरेज जितना छोटा होगा बिजनेस रिस्क भी उतने छोटे लेवल पर जाएगा। मैं उम्मीद करता हूं ये सारी बातें आप लोगों ने अच्छी तरीके से समझी भी हैं और अच्छी तरीके से लिखी भी हैं। अब हम इस क्वेश्चन के सेकंड पॉइंट पर आते हैं। आइए अब इस क्वेश्चन के आप सेकंड पॉइंट पर आइए जी। ठीक है जी, एक बार फिर से ऑपरेटिंग लीवरेज के नोट को आप अच्छे ढंग से लिख चुके हैं। वैसे तो मैं उम्मीद करता हूं कि आप साथ साथ लिख भी सकते हैं, मेरे लिखते लिखते आप भी लिख लेते हैं। आप ये भी जानते हैं साहब वीडियो को तो पॉज करके भी लिखा जा सकता है। ओके ठीक है जी, फाइनेंशियल लीवरेज पर आइएगा जी। Existing EBIT divided by existing EBT. Very good ji, question में वापस आए। एग्जिस्टिंग ईबीआईटी है 6 लाख रुपए, बहुत अच्छे। और एग्जिस्टिंग ईबीटी कितना है? आपने जवाब दिया 2 लाख रुपए। तो क्या ये आ गया थ्री रेशो वन? बच्चों थ्री रेशो वन का मतलब समझते हैं? अगर इंटरेस्ट से पहले मेरी इनकम है 3 रुपए, तो इंटरेस्ट के बाद मेरी इनकम है 1 रुपया। इंटरेस्ट कितना मैं देता हूं? 2 रुपए। आप खुद बताइए साहब, एक आदमी तीन रुपए तीन रुपए की कमाई करे पर घर पहुंचे 1 रुपए की कमाई, बीच में 2 रुपए इंटरेस्ट के नाम पर लोग उससे लूट ले, तो फिर वो कहेगा फिर मैं अपने लिए थोड़ी कमा रहा हूं साहब, ये तो ऐसा लग रहा है मैं इसलिए इनकम अर्न कर रहा हूं क्योंकि मुझे अपने डेप्ट प्रोवाइडर्स को इंटरेस्ट पे करना है। ये जो आप इंटरेस्ट पे करते हो, ये इसके पीछे आपका बिजनेस रेस्पॉन्सिबल नहीं है। ये जो आप इंटरेस्ट पे करते हो इसके लिए रेस्पॉन्सिबल है आपकी फाइनेंशियल कंडीशन। आपकी फाइनेंशियल कंडीशन कुछ ऐसी है कि चूंकि आपके पास खुद का फाइनेंस नहीं है तो आप लोगों से लोन लेते हो, तो ये आपकी फाइनेंशियल प्रॉब्लम है, यह आपके बिजनेस की प्रॉब्लम नहीं है। क्या ये बात आप मानते हैं कि नहीं? अच्छा मेरे प्यारे बच्चों, आप लोगों को अकाउंट्स में कैश फ्लो स्टेटमेंट ध्यान होगा, ट्वेल्थ क्लास में भी आप लोगों ने पढ़ा होगा। कैश फ्लो स्टेटमेंट में जब आप इंटरेस्ट पे करते हैं तो इंटरेस्ट की पेमेंट आप ऑपरेटिंग एक्टिविटी में शो करते हैं? नहीं, है ना, ना ना, आप उसे शो करते हैं फाइनेंसिंग एक्टिविटीज में। आप ये मैसेज देते हैं कि इंटरेस्ट पे करना बिजनेस ऑपरेटिंग एक्टिविटी नहीं है, इंटरेस्ट पे करना फाइनेंसिंग एक्टिविटी है। ठीक बात है ना? चलिए आइए शुरू करते हैं जी।
Financial leverage of three ratio one implies that if income before interest is rupees 3, the burden of interest is rupees 2 and income after interest is rupee 1. तो पहली बात आपने इस रेशो के मतलब को समझा दिया जी। If this ratio is kept at high level, अगर आप ये रेशो हाई लेवल पर लेकर जाते हैं, it is an indicator of, it is an indicator of high level of financial risk associated with the business. एकदम परफेक्ट स्टेटमेंट है जी। जितनी रेशो बड़ी होती जाएगी, बिजनेस के साथ जुड़ा हुआ फाइनेंशियल रिस्क भी उतना ही बड़ा होता जाएगा। आगे लिखते हैं जी, if this ratio is kept at low level, if this ratio is kept at low level, it is an indicator of, it is an indicator of low level of financial risk associated with the business. सही बात है जी। तो फाइनेंशियल लीवरेज आपने कैलकुलेट करके बताया, फाइनेंशियल रिस्क के बारे में डिस्कशन हुआ, फाइनेंशियल लीवरेज के ज्यादा होने से ज्यादा फाइनेंशियल रिस्क होता है, ये हमने डिस्कस किया। फाइनेंशियल लीवरेज के कम होने से फाइनेंशियल रिस्क कम होता है, यह भी हमने डिस्कस किया। तो मेरे साथ साथ आप इसको कॉपी कर ही चुके होंगे ऑफ कोर्स। क्या अब मैं आगे बढ़ सकता हूं? नहीं, अब मुझे आपको कंबाइंड लीवरेज पर इसी तरीके का एक कमेंट लिखवा कर देना है, और जब हम कंबाइंड लीवरेज के बारे में बात करेंगे तो मेरे प्यारे बच्चों हम बात करेंगे टोटल रिस्क के बारे में, यानी उसमें बिजनेस का रिस्क तो जुड़ा ही है, साथ में फाइनेंशियल रिस्क भी उसके साथ जुड़ जाता है, ठीक है ना। तो मेरे ख्याल से अब मैं अगले पेज पर आ सकता हूं जी। आ जाओ जी, अगला पेज ये है जी नंबर थ्री, और नंबर थ्री क्या है, वो कहते हैं कि आप कैलकुलेट करें कंबाइंड लीवरेज और कंपनी के टोटल रिस्क के बारे में बात करें। अच्छा, नंबर थ्री मैंने गलत लिख दिया, नंबर थ्री ऐसे है इस क्वेश्चन में। अच्छा, पहले आप कंबाइंड लीवरेज का फार्मूला लिखेंगे ना, this is contribution divided by EBT. बहुत अच्छे, कंट्रीब्यूशन को ईबीटी से आपने डिवाइड करना है जी, वेरी गुड। कंट्रीब्यूशन आपको गिवन है नाइन लाख और ईबीटी आपको कितना गिवन है, two lakh. Nine lakh divided by two lakh, क्या आपका आंसर आ गया four point five ratio one, four point five, यानी फिक्स कॉस्ट और इंटरेस्ट से पहले साढ़े चार रुपए, फिक्स कॉस्ट इंटरेस्ट के बाद एक रुपया, बीच में साढ़े तीन रुपए गए फिक्स कॉस्ट इंटरेस्ट के नाम पर। DCL of four point five ratio one implies that if income before fixed cost and interest is rupees 4.5, अगर फिक्स कॉस्ट और इंटरेस्ट से पहले की इनकम 4.5 है, the burden of fixed cost and interest is rupees 3.5 and income after income after fixed cost and interest is rupee 1। ठीक है ना? वेरी गुड जी, very good. If DCL is kept at high level, it is an indicator of, it is an indicator of high level of, high level of total risk associated with the business. सही है ना? और एक आखिरी स्टेटमेंट और दे देते हैं जी। If DCL is kept at low level, if DCL is kept at low level, it is an indicator of, it is an indicator of low level of total risk associated with the business. <coughs> वैसे बच्चों एक ही तरीके के आंसर को तीन बार लिखकर आपको प्रैक्टिस कितनी हुई वो तो आप जानिएगा, पर आपको याद जरूर हो गया होगा साहब, वही आंसर आप बार बार लिख रहे हैं।
एक तरीके से अच्छा ही है, एक तरीके से अच्छा ही है। तो इस क्वेश्चन के बहाने हम लोगों ने तीन कंसेप्ट पर विजय प्राप्त करने की कोशिश करी सर। अब अगर कोई हमसे बिजनेस रिस्क के बारे में बात करे तो हम बता सकते हैं वो क्या है और ऑपरेटिंग लीवरेज से उसका संबंध क्या है, फाइनेंशियल लीवरेज और इंटरेस्ट से उसका संबंध क्या है, और टोटल रिस्क। ये सारी बातें अब हम लोग अच्छे खासे लेवल पर समझ चुके हैं। तो स्टूडेंट्स, अब तक हम तीन प्रैक्टिकल क्वेश्चन कर चुके हैं। अब मैं आपको अपनी आज की क्लास का फाइनेंशियल मैनेजमेंट की जो क्लास है इसका आपको आखिरी प्रैक्टिकल क्वेश्चन करवा कर देना चाहूंगा। और वो लास्ट प्रैक्टिकल क्वेश्चन जो लिस्ट में हमारे पास है, तो मेरे प्यारे बच्चों वो लास्ट प्रैक्टिकल क्वेश्चन है, वो है क्वेश्चन नंबर सिक्स। इस हिसाब से सोचे तो आज की डेट में जो चार प्रैक्टिकल क्वेश्चन हो गए वो हो गए फाइव सिक्स सेवन एट। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स पर आ जाए जी। वेरी गुड जी, बड़ी अच्छी बात है। Question number six, question number six कहां पर है? क्वेश्चन नंबर सिक्स यहां पर है। आप देखेंगे स्क्रीन पर आपके सामने आज का फाइनेंशियल मैनेजमेंट का लीवरेज का आखिरी प्रैक्टिकल क्वेश्चन आपके सामने पेश है। पेज नंबर 1.8 पर ही है। ओके जी, क्वेश्चन नंबर सिक्स दे से calculate operating, financial leverage and combined leverage from following data under situation one and two and financial plan A and B. तो दो सिचुएशन हमारे सामने है, सिचुएशन वन और सिचुएशन टू, और दो फाइनेंशियल प्लान हमारे सामने है, financial plan A and B. हम जरूर जानना चाहेंगे कि सिचुएशन से आपका मतलब क्या है और फाइनेंशियल प्लान से आपका मतलब क्या है। वो कहते हैं कि आपकी कंपनी की सेल तीन हजार यूनिट है, सेलिंग प्राइस तीस रुपए, वेरिएबल कॉस्ट पंद्रह रुपए। जहां तक फिक्स कॉस्ट का सवाल है, सिचुएशन नंबर वन की फिक्स कॉस्ट पंद्रह हजार है, सिचुएशन नंबर टू की फिक्स कॉस्ट बीस हजार है। अच्छा सुनो सुनो, मान लो मुझे अपने बिजनेस के लिए एक दुकान किराए पर लेनी है। मैं अगर ये सोचता हूं कि उसको ये वाली लोकेलिटी में किराए पर लेता हूं तो मुझे रेंट कम देना है, और दूसरी वाली लोकेलिटी में किराए पर लेता हूं तो मुझे रेंट ज्यादा देना। मैं ये सोचता हूं कि अगर मैंने फ्रंट रोड पे दुकान किराए पर लेनी है तो मेरा रेंट ज्यादा है, और अगर मैं पीछे की रोड पे दुकान पे किराए पे लेता हूं तो रेंट कम है। आप मुझे बताइए, जो मैं रेंट पे बात कर रहा हूं ये मेरी बिजनेस की प्रॉब्लम है कि ये मेरे फाइनेंस की प्रॉब्लम है? ये मेरे बिजनेस की प्रॉब्लम है। जब कभी भी मैं रेंट पे डिस्कशन करूंगा, मैं फिक्स कॉस्ट पे डिस्कशन करूंगा, तो मेरा बिजनेस इस प्रॉब्लम के बारे में बात करना चाहता है। लेकिन जब मैं कहता हूं कि मेरे बिजनेस को पैसों की आवश्यकता है, और पैसों को अरेंज करने के मेरे पास कुछ ऑप्शन हैं, जैसे यहां पर प्लान ए और प्लान बी, और हर एक प्लान में इक्विटी कितना होगा, डेट कितना होगा। तो जब मैं फाइनेंस को अरेंज करने के बारे में सोचता हूं तो ये मेरे बिजनेस की प्रॉब्लम नहीं है, ये मेरे को फाइनेंशियल प्रॉब्लम मेरे को कही जा सकती है। इसलिए जब भी मैं ए और बी के बारे में बात करूंगा, फाइनेंशियल प्लान ए और बी, तो मैं फाइनेंशियल लीवरेज पे डिस्कशन करूंगा। और जब मैं इस बात पे डिस्कशन करता हूं कि इस सिचुएशन में रेंट इतना जाता है, इस सिचुएशन में रेंट इतना जाता है, तो मेरा डिस्कशन हमेशा ऑपरेटिंग लीवरेज यानी बिजनेस रिस्क के कंटेक्स्ट में होगा। मैं उम्मीद करता हूं आपको यहां तक की मेरी बात समझ में आ गई है। अब मैं इस क्वेश्चन का आंसर शुरू करना चाहूंगा जी। वेरी गुड जी, बहुत अच्छे, आइए शुरू करते हैं। So answer to question number six. पहला काम आप करिएगा, हेडिंग डालिएगा कंप्यूटेशन ऑफ ऑपरेटिंग लीवरेज, सही है ना? और जब आप ऑपरेटिंग लीवरेज कैलकुलेट करने के प्रोसीजर को आगे बढ़ाएं तो उसमें आप डिस्कशन क्या करेंगे? आप डिस्कशन करेंगे सिचुएशन नंबर वन के बारे में, आप डिस्कशन करेंगे सिचुएशन नंबर टू के बारे में, सही है ना? वेरी गुड, बहुत अच्छे। चलिए आइए जी, सेल से शुरू करें। आपको यह कहा जा रहा है कि आप तीन हजार यूनिट बेचते हैं। आपको यह भी कहा जा रहा है कि एक यूनिट का जो सेलिंग प्राइस है, एक यूनिट का जो सेलिंग प्राइस है वो है थर्टी रुपीज, सही है जी। इसका मतलब आपकी सेल इन एनी केस होगी नाइन्टी थाउजेंड, आपकी सेल इन एनी केस होगी नाइन्टी थाउजेंड। चलिए इसमें से फिर आप डिडक्ट करिएगा वेरिएबल कॉस्ट। आप फिर से कहेंगे तीस हजार यूनिट है, सॉरी तीन हजार यूनिट है, और एक एक यूनिट का जो वेरिएबल कॉस्ट है वो है रुपीज फिफ्टीन। तो कितना वेरिएबल कॉस्ट हो गया भाई? फोर्टी फाइव थाउजेंड, सही है। फोर्टी फाइव थाउजेंड आपने माइनस किया और इसको माइनस करते ही कंट्रीब्यूशन इन एनी केस आपके सामने आ गया रिमेनिंग फोर्टी फाइव थाउजेंड।
अच्छा, अब आइए हम इसमें से डिडक्ट करें फिक्स्ड कॉस्ट। अच्छा, यहां तक की सिचुएशन सेम है, लेकिन अगर मैं सिचुएशन नंबर वन के हिसाब से बिजनेस करता हूं तो मेरे को फिक्स कॉस्ट का बर्डन कितना बियर करना पड़ेगा? आपका जवाब फिफ्टीन थाउजेंड। लेकिन अगर मैं लेकिन अगर मैं सिचुएशन नंबर टू के हिसाब से बिजनेस करता हूं तो मेरे पर फिक्स कॉस्ट का बर्डन कितना आता है? आपका जवाब है ट्वेंटी थाउजेंड। ठीक है ना? अच्छा, कंट्रीब्यूशन में से आपने फिक्स कॉस्ट माइनस किया, इससे आपको क्या पता चल गया प्यारे बच्चों? आपको पता चल गया ईबीआईटी कितना आ गया। चलो बताओ कितना आ गया। दिस इज रुपीज थर्टी थाउजेंड और ये आ गया आपका ट्वेंटी फाइव थाउजेंड। ठीक है ना? अच्छा, अब आप ज्यादा समय मत बर्बाद करिए और सीधा लिखिए डीओएल यानी कंट्रीब्यूशन डिवाइडेड बाय ईबीआईटी। हाँ जी, now forty five thousand divide by thirty thousand, isn't it one point five ratio one? one point five यानी वन पॉइंट फाइव कमाओ, पॉइंट फाइव गया, एक रुपया रह गया। आप इसको ऐसे सोचिए, पैंतालीस हजार कमाए, पंद्रह हजार गए, तीस हजार रह गए। दूसरे शब्दों में डेढ़ रुपया कमाया, पचास पैसे गए, एक रुपया रह गया। फोर्टी फाइव थाउजेंड इनकम अर्न करी, रह गई twenty five thousand. Forty five thousand by twenty five thousand, तो ये आ गया वन पॉइंट एट रेशो वन। अरे बाप रे, इसका मतलब सेकंड सिचुएशन में फिक्स कॉस्ट का बर्डन ज्यादा है, क्योंकि वन पॉइंट एट में से पॉइंट एट चला जाता है, यहां पर वन पॉइंट फाइव में से पॉइंट फाइव चला जाता है। मैं आपको यह बता चुका हूं, पिछले क्वेश्चन में मैंने आपको बताया था कि जैसे जैसे ऑपरेटिंग लीवरेज बड़ा होता जाएगा वैसे वैसे उसके साथ जुड़ा हुआ जो बिजनेस रिस्क है उसका लेवल भी हाई होता जाएगा। साफ तौर पे देखा जा सकता है कि जब आप कहते हो वन पॉइंट एट तो ये बड़ा ऑपरेटिंग लीवरेज है, इसका मतलब सिचुएशन नंबर टू में फिक्स कॉस्ट का बर्डन ज्यादा है। आप उसको चेक भी कर सकते हैं, फिक्स कॉस्ट का बर्डन सिचुएशन वन के मुकाबले सिचुएशन नंबर टू में ज्यादा है। तो हमने ये ऑपरेटिंग लीवरेज कैलकुलेट करके बता दिया है, इसमें आपको कोई परेशानी नहीं हुई है, आप लोग इसको कॉपी कर चुके हैं। क्या मैं आगे बढ़ सकता हूं? वेरी गुड जी। पर उसके लिए अब मुझे अपने प्लेन को साफ करना पड़ेगा, ये पेज को साफ करना पड़ेगा, एकदम प्लेन इसको करना पड़ेगा और मैं अगले पेज पर आ जाता हूं जी। तो चलिए हेडिंग डालिएगा, कंप्यूटेशन ऑफ financial and combined leverage. सही है ना? Computation of financial and combined leverage. इसको आप कैसे हैंडल करेंगे? ऑब्वियसली इसमें भी पहला कॉलम तो आप पर्टिकुलर्स का ही बनाएंगे, then situation first, situation second और फाइनेंशियल प्लान ए और financial plan B. Very good. तो आपने कॉलम्स ऐसे बना लिए। अब आपको फाइनेंशियल और कंबाइंड लीवरेजेस कैलकुलेट करने हैं। आइए ईबीआईटी से हम इसकी कैलकुलेशन शुरू करें। अच्छा, थोड़ी देर के लिए जरा पिछले पेज पर जाइएगा। मैं पिछले पेज पर आ गया। हम्म, आपने सिचुएशन वन का ईबीआईटी कैलकुलेट करा था तीस हजार, सिचुएशन टू का पच्चीस हजार, तीस हजार, पच्चीस हजार। ठीक है जी। इधर आइएगा, situation one thirty thousand, situation two twenty five thousand. Okay जी, वेरी गुड। अब हम इसमें से क्या माइनस करेंगे? इंटरेस्ट। और इंटरेस्ट माइनस करते ही हमको ईबीटी पता चल जाएगा ना। सही है जी। अगर आप फंड्स का अरेंजमेंट करेंगे प्लान ए के हिसाब से तो उसमें तो दस हजार का डेप्ट है, बीस परसेंट रेट ऑफ इंटरेस्ट, दो हजार का इंटरेस्ट हो गया जी। अच्छा, प्लान बी में जाओगे तो पांच हजार का डेप्ट बीस percent, so this is rupees one thousand. Okay, we get twenty nine thousand. फिर से प्लान ए में आइएगा, टू थाउजेंड का डेप्ट है, टू थाउजेंड का इंटरेस्ट है, तो अर्निंग आफ्टर इंटरेस्ट हो गया ट्वेंटी थ्री थाउजेंड। ठीक है जी। आप इधर आइए वन थाउजेंड, तो अर्निंग आफ्टर इंटरेस्ट हो गया ट्वेंटी फोर थाउजेंड। वेरी गुड जी, बहुत बढ़िया। तो आइए फाइनेंशियल लीवरेज कैलकुलेट कर लेते हैं, और आप इसके लिए क्या फार्मूला लगाएंगे?
EBIT divided by EBT. लो जी, बड़ी अच्छी बात है। <clears throat> 30,000 divided by 28,000 approximately 1.07. 30,000 divided by 29,000 approximately 1.03. 25,000 divided by 23,000 approximately 1.09. 25,000 divided by 24,000 approximately 1.04. अब हम लगे हाथ कंबाइंड लीवरेज भी कैलकुलेट कर लेते हैं। कंबाइंड लीवरेज आप कैसे कैलकुलेट करेंगे? कंट्रीब्यूशन डिवाइडेड बाय ईबीटी, ठीक है ना। कंबाइंड लीवरेज कैलकुलेट करने का system contribution by EBT, very good. Contribution कहां है? कंट्रीब्यूशन के लिए आप पिछले पेज पर जा सकते हैं, आप देख सकते हैं कंट्रीब्यूशन हर समय 45,000 है, सिचुएशन 1 हो या सिचुएशन 2 हो, कंट्रीब्यूशन हर समय 45,000 है, सही है जी। <clears throat> 45,000 डिवाइडेड बाय 28,000, तो कैलकुलेटर भाई साहब कह रहे हैं 1.61। 45,000 divided by 29,000, 1.55, very good. 45,000 divided by 23,000, 1.96. 45,000 divided by 24,000, 1.875। अच्छा देखो, अगर कोई आपसे ये पूछे कि टोटल रिस्क सबसे ज्यादा कहां है, तो आप कहेंगे ये यहां पर total risk, total risk maximum level पर है। मैक्सिमम लेवल पर क्यों है, उसका लॉजिक है। अगर आप 1.96 इनकम अर्न करते हो तो उसमें से 0.96 चला जाता है, फिक्स कॉस्ट और इंटरेस्ट के नाम पर दोनों का टोटल हो गया। अच्छा, अगर आपसे कोई पूछा जाए टोटल रिस्क मिनिमम कहां पर है, तो ये है जी, यहां पर आप क्या देखते हैं कि जो आपका टोटल रिस्क है वो मिनिमम लेवल पर चला जाता है। 1.55 में से सिर्फ 0.55 का सेक्रीफाइस आपको करना है। तो <clears throat> स्टूडेंट्स, ये हमारी तरफ से क्वेश्चन नंबर 6 का आंसर हो गया। अब तक आप आज की क्लास में अब तक हमने चार प्रैक्टिकल क्वेश्चन कर लिए। मैं जानता हूं कि आप revisionary question number one, revisionary question number two और रिविजनरी क्वेश्चन नंबर थ्री पहले से कर चुके हैं, ये मुझे खबर है जी। आज की क्लास के बाद मैं आपको होमवर्क के नाम पर कह रहा हूं कि आप रिविजनरी क्वेश्चन नंबर फोर को जरूर अटेम्प्ट करिएगा, लेकिन अभी रिविजनरी क्वेश्चन नंबर फाइव को अटेम्प्ट मत करिएगा। आज की क्लास के बाद आप रिविजनरी क्वेश्चन नंबर सिक्स, सेवन और एट इन क्वेश्चंस को भी आप अटेम्प्ट कर सकते हैं। रिविजनरी क्वेश्चन नंबर फोर, सिक्स, सेवन और एट, ये चार क्वेश्चन आप आज की क्लास के बाद अटेम्प्ट कर सकते हैं। अच्छा स्टूडेंट्स, अभी लीवरेज के चैप्टर में जो मेन कंसेप्ट मेरे सामने बचा हुआ है मैं उसको हल्का सा इंट्रोड्यूस आपको कर देता हूं। अभी तक, अभी लीवरेज की क्लास नंबर थ्री ये चल रही है, अभी तक हमने बाकी सारी बातें तो पढ़ ली, बस एक प्रेफरेंस डिविडेंड वाला जो मसला है वो अभी भी बचा हुआ है। इसलिए अगर आप कोई ऐसा क्वेश्चन देखते हैं कि जिसमें प्रेफरेंस कैपिटल या प्रेफरेंस डिविडेंड का रेफरेंस है, तो कहिएगा जी वो अभी हमको नहीं पढ़ाया गया है, वो अगली क्लास में पढ़ाया जाएगा। तो प्रेफरेंस डिविडेंड का कंसेप्ट अभी हमारा बचा हुआ है, जिसके बारे में हम बातचीत करेंगे जरूर अगली क्लास में। तो आइए आज की क्लास के फाइनेंशियल मैनेजमेंट के पोर्शन को हम यहां कंप्लीट करते हैं। मेरे प्यारे बच्चों, ब्रेक के बाद एक बार फिर से आपका स्वागत है। इंटरनेशनल ट्रेड यूनिट नंबर वन, और हम आज की क्लास शुरू करेंगे पेज नंबर फोर पॉइंट थ्री से। आप लोग पेज नंबर फोर पॉइंट थ्री पर आ जाइए, बुक आपके पास है। आप देखेंगे इस पेज पर जो हेडिंग डली हुई है वो है arguments against international trade. Students, आज ना मैं बड़ी डिफिकल्ट पोजीशन में अपने आप को पाता हूं। मुझे आपको वो सारी बातें बतानी है जो कंसेप्चुअली मैं नहीं मानता, यानी जो बातें मैं आपको बताने जा रहा हूं वो मैं इसलिए बता रहा हूं क्योंकि मेरे से मेरे को मजबूर किया जा रहा है कि इस बातें मैं आपको लिखवा कर दूं। मैं इंटरनेशनल ट्रेड के फेवर में हूं, इंटरनेशनल ट्रेड होना चाहिए, पर आज मेरी पोजीशन ये है कि मुझे कहा जा रहा है कि मैं इंटरनेशनल ट्रेड के विरोध में, उसके अगेंस्ट में कुछ बातें कहूं।
अच्छा, आज जब मैं अगले पेज पर जाता हूं, अगले पेज पर, तो उस पर हेडिंग है arguments in favour of international trade. Of course वो जो बातें मैं कहूंगा अगले दो पेजेस में वो मेरी नेचर के ज्यादा करीब है, इसीलिए आज जो मैं पढ़ाने जा रहा हूं वो सिर्फ मजबूरी का कंसेप्ट है, वो मेरे नेचर से रिलेटेड कंसेप्ट नहीं है। तो अगर आपको ये बातें बुरी भी लग रही हो तो मैं अभी से आपसे माफी मांग लेता हूं जी। हेडिंग है arguments against, arguments against international trade, यानी इंटरनेशनल ट्रेड नहीं होना चाहिए, इंटरनेशनल ट्रेड बुरी बात है। इस स्टेटमेंट के समर्थन में आप कुछ बातें कहें, और मान लीजिए ऐसा कोई सवाल आपसे दो या तीन नंबर का पूछ लिया जाए तो आपको इसमें से कुछ बातें तो लिखनी पड़ेंगी। तो आइए जी लिखना शुरू करते हैं। Point number one, point number one की हेडिंग डालिएगा, not equally beneficial. Students, ये जो इंटरनेशनल ट्रेड है ना, इसमें जितनी भी कंट्रीज एंगेज होती हैं इसमें हर एक का ना बराबर फायदा नहीं होता। देखो यार, ऐसा है, कुश्ती के मैदान में भी, रेसलिंग के गेम में भी इस बात का बड़ा ध्यान रखा जाता है कि जितने पहलवान हो वो सब एक ही कैटेगरी के हो। इंटरनेशनल ट्रेड में ना ये सारे के सारे नियम ताक पर रख दिए जाते हैं। ये जो दुनिया है ना, ये दुनिया ऐसे बटी हुई है कि कुछ बड़े देश हैं, पावरफुल कंट्रीज हैं, और छोटे देश हैं जो है ना उनके पास इतनी ताकत नहीं है। तो बड़े और जो पावरफुल कंट्रीज हैं वो उन्होंने हमेशा इंटरनेशनल ट्रेड के माध्यम से छोटे देश या फिर जो अंडर प्रिविलेज कंट्रीज हैं वो उनका फायदा उठाते ही हैं, एक तरीके से मैनिपुलेट करने की सिचुएशन एग्जिस्टेंस में आती है। पहले मैं इसके बारे में आपको कुछ लिखवा देता हूं, फिर एक बड़ा इंटरेस्टिंग एग्जांपल मैं आपके सामने पेश करूंगा। आप लिखिएगा जी इसी के आगे इंटरनेशनल ट्रेड, आप इसी के आगे लिखेंगे international trade is not equally beneficial, is not equally beneficial to all the participating nations.
ओके, अभी स्टेटमेंट कंप्लीट नहीं हुई है, इसी के आगे लिखेगा आप, एकदम इसी के आगे लिखेगा big and powerful countries, big and powerful countries stand to gain, stand to gain much and more, stand to gain much and more as compared to, as compared to small and underprivileged countries. हम्म बच्चों, बड़ा इंटरेस्टिंग एक्सप्लेनेशन मैंने आपको लिखवा कर दिया। आपने इसको लिखा लिखा है तो इसका मतलब देर तक आपको ये ध्यान भी रहेगा, आप इसको दोबारा याद करेंगे तो अच्छे ढंग से आपको याद भी होगा और पेपर में आप इसको अच्छे ढंग से रिप्रोड्यूस भी कर पाएंगे। अच्छा बच्चों, ऐसा है मैं थोड़ी देर के लिए अपना पेज जरा पलटना चाहूंगा। आप जानते हो इंटरनेशनल ट्रेड में खास तौर पे चूंकि इतने सारे देश हैं तो डिस्कशन का लेवल एक बड़े लेवल पर जा सकता है। आज मैं ये जो कंसेप्ट है ना, आर्गुमेंट्स अगेंस्ट इंटरनेशनल ट्रेड, मैं इस पे इतना डिटेल डिस्कशन करूंगा कि हो सकता है आज की पूरी की पूरी जो हमारी क्लास है वो सारी की सारी इसी कंसेप्ट में चली जाए, मुझे उसमें कोई दुख नहीं होगा अगर सिर्फ आज का ही पेज इसमें कवर हुआ, क्योंकि मेरे पास आज बातें करने के लिए बहुत सारी। तो आप लोगों ने ऑफकोर्स ये लिख लिया होगा, मैं थोड़ी देर में इसमें वापस आता हूं, पर पहले मैंने अपने लिए एकदम प्लेन पेज जो है वो बन, बनवा लिया है। तो सुनिएगा जी बच्चों, इंटरनेशनल ट्रेड का एग्जाम्पल हमारा प्यारा भारत देश, ठीक है ना। अच्छा, आप जानते हैं कि एक बहुत प्यारा देश हमारे पड़ोस में है नेपाल। नेपाल के बहुत सारे स्टूडेंट्स, बहुत सारे स्टूडेंट्स हमसे पढ़ते हैं, इसे नेपाल हमको बहुत प्यारा देश है, इतने स्टूडेंट्स हैं, बड़े प्यारे स्टूडेंट्स हैं। अच्छा, नेपाल के कंटेक्स्ट में मैं थोड़ा आगे बढ़ता हूं, एक और देश है, उसका नाम है चाइना।
मुझे मालूम है कि चाइना का नाम आते ही आपके दिमाग में कैसी बातें आने लगती हैं, पर थोड़ा विषय से भटकते नहीं है, मेरी बात ध्यान से सुनिएगा। इंडिया बड़े सारे गुड्स और सर्विसेज नेपाल को देता है, कॉन्सिक्वेंटली नेपाल भी बड़े सारे गुड्स और सर्विसेज इंडिया को देता है। उसी तरीके से चाइना भी नेपाल के साथ इंटरनेशनल ट्रेड में एंगेज्ड है और नेपाल भी चाइना के साथ इंटरनेशनल ट्रेड में एंगेज्ड है। सिंपल सा एग्जांपल आपको दे रहा हूं, पेन का कलर थोड़ा सा बदल लेता हूं। हाँ जी, अच्छा बच्चों, आप इस बात को मानिए या ना मानिए साहब, मैं ये बात ना एकदम लॉजिकल बेसिस पे कह रहा हूं। नेपाल के लोग इस बात को मानते हैं कि उनको इंडिया और चाइना में से किसी एक को एक टाइम पर फेवर करना पड़ता है। नेपाल के लोग इस बात को मानते हैं, इंटरनेशनल ट्रेड है, रियलिटी की बात बता रहा हूं। उनको यह भी मालूम है कि जब वो इंडिया के साथ ट्रेड करते हैं तो इंडिया बड़े भाई के रोल में जाता है और चाइना के साथ ट्रेड करते हैं तो चाइना भी बड़े भाई के रोल में जाता है। और यह बात, मैं इंडियन हूं, लेकिन यह बात मैं कह सकता हूं कि इंडिया और नेपाल के बीच में जो ट्रेड होगा, तो चूंकि इंडिया बड़े भाई का रोल निभाता है और इंडिया डोमिनेटिंग पोजीशन पर है, तो हमेशा अपना ज्यादा फायदा इंडिया लेना चाहता है और उसको मिलता है। और यह बात नेपाल के लोग मानते हैं। वो कहते हैं साहब, इंटरनेशनल ट्रेड जब भी होगा हमेशा ऐसा होता है। नेपाल के लोग ये शिकायत कर सकते हैं कि इंडिया हम हमसे ट्रेड करके अपना फायदा ढूंढता है और चाइना हमसे ट्रेड करके अपना फायदा ढूंढता है। इंटरनेशनल ट्रेड में नेपाल को फायदा कम मिलता है, भले ही वो इंडिया से ट्रेड करे, भले ही वो चाइना से ट्रेड करे। ये हार्ड फैक्ट है, मेरे ख्याल से बड़ा परफेक्ट एग्जाम्पल मैं आपके सामने दे रहा हूं। मैं एग्जाम्पल को थोड़ा आगे बढ़ाता हूं। इंडिया में ऐसे बड़े सारे लोग हैं जो नेपाल में, खास तौर पे काठमांडू में घूमने के लिए जाते हैं। तो ये अपने आप में एक इंटरनेशनल ट्रेड का एग्जाम्पल है। तो मैं इंटरनेशनल ट्रेड के इस एग्जाम्पल को थोड़ा आगे बढ़ाऊं साहब, तो मान लीजिए एक तरफ मैं दिल्ली की सिचुएशन ले लेता हूं और दूसरी तरफ मैं काठमांडू की सिचुएशन को ले लेता हूं, ठीक है ना। अच्छा, दिल्ली में चूंकि ये मैं टूर और ट्रैवल का एग्जाम्पल ले रहा हूं, तो दिल्ली में मैं दो लोगों के बारे में बात करूंगा। एक वो जो कि है ट्रैवल एजेंट्स, दूसरे वो जिनको कि मैं कह सकता हूं एयरलाइंस।
मेरी बात ध्यान से सुनेगा, ट्रैवल एजेंट्स और एयरलाइंस, और ये हैं दिल्ली के लोग बड़े सारे, और ये हैं दिल्ली के लोग बड़े सारे। ये जो दिल्ली के लोग हैं ये ट्रैवल एजेंट्स को या फिर ये एयरलाइंस को कांटेक्ट करते हैं और ये कहते हैं कि साहब आप हमारी टिकट, अब आप हमारे होटल बुक करिए। ये सारी की सारी पेमेंट दिल्ली के ट्रैवल एजेंट या एयरलाइंस की जेब में चली जाती है। और ये जो पेमेंट जाती है, ये जो पेमेंट जाती है, this is in lakhs of rupees. एक एक आदमी से लाखों में पैसा लिया जाता है, फैमिली से खासतौर पे। अच्छा, जो पैसा लाखों में लिया जाता है, ये पैसा यहां से इधर ट्रांसफर होता है काठमांडू की तरफ, क्योंकि जो लोग हैं यहां रहने वाले वो घूमने तो काठमांडू ही जा रहे हैं। अच्छा, काठमांडू में इसमें इंटरेस्टेड पार्टीज कौन कौन सी हो सकती हैं, सोचिए। काठमांडू में जो होटल के ओनर्स हैं, मैं उनके बारे में बात कर रहा हूं, लोग वहां जाएंगे, होटल्स में रहेंगे। और काठमांडू में कौन है? काठमांडू में टैक्सी ऑपरेटर्स हो सकते हैं। जब हमारे लोग वहां जाएंगे तो वहां की टैक्सियों में घूमेंगे, टैक्सी ऑपरेटर्स वहां हो सकते हैं। और काठमांडू में कौन है? रेस्टोरेंट्स। वहां जाएंगे तो वहां के रेस्टोरेंट्स में खाना खाएंगे। और भी कुछ लोग हो सकते हैं, लेकिन मैं एग्जाम्पल को थोड़ा लिमिट करना चाहता हूं। आप ये जानकर हैरान होंगे कि ये जो ट्रैवल एजेंट्स को हम लोग लाखों में रुपए देते हैं, जब यहां ये पैसा ट्रांसफर होता है तो ये पैसा लाखों में ट्रांसफर नहीं होता, ये पैसा थाउजेंड्स में ट्रांसफर होता। तो असली मलाई कौन खा गए? असली मलाई खा गए ट्रैवल एजेंट्स और एयरलाइंस वाले दिल्ली में बैठे हुए। और काठमांडू में जो नेपाल की राजधानी है उसने असली सर्विसेज दी, लेकिन वहां के लोगों को मिला पैसा कम। Now you tell me in this international trade, आप मुझे बताएं मोर बेनिफिशियरी कौन हुआ? दिल्ली के ट्रैवल एजेंट्स और एयरलाइंस। और लेस बेनिफिशियरी कौन हुए? काठमांडू के होटल के मालिक, टैक्सी ऑपरेटर्स और रेस्टोरेंट ओनर्स। इंटरनेशनल ट्रेड ऐसा ही है जी, ऐसा ही है। यही अगर एग्जाम्पल मैं बदल देता हूं और मैं यहां पर दिल्ली और यहां पर अमेरिका का एग्जाम्पल ले आता हूं, जापान का एग्जाम्पल ले आता हूं, तो सिचुएशन पलट जाती है। जैसे हम भारत नेपाल पर सिचुएशन को डोमिनेट करने की कोशिश करता है, उसी तरीके से अमेरिका इंडिया पे सिचुएशन डोमिनेट करने की कोशिश करता है।
इंटरनेशनल ट्रेड बड़ा क्रूअल है जी, बहुत क्रूअल है। इसमें दो पार्टीज एंगेज होती जरूर है, पर इसमें एक पार्टी मोर बेनिफिशियरी होगी, दूसरी पार्टी लेस बेनिफिशियरी होगी। मेरे इस एग्जाम्पल में यहां के लोगों से जो कमाया जाता है उसमें ज्यादातर इनकम हम लोगों के पास आती है और कम इनकम इन लोगों के पास जाती है। तो यहां के लोगों का स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग तेजी से ऊपर उठता है और यहां पे लोगों का जो स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग है वो जो उठता है उसकी रफ्तार बहुत धीमी होती। तो मेरे प्यारे बच्चों, इंटरनेशनल ट्रेड की इस लिमिटेशन को सोचिए। हमने ऐसी दुनिया बना दी है जिसमें एक पार्टी जो है वो डोमिनेटिंग हो गई है और वो दूसरी पार्टी के ऊपर अपने पॉइंट्स को जबरदस्ती इंपोज करने की कोशिश करती है। इसीलिए इंटरनेशनल ट्रेड क्रूअल है। इंटरनेशनल ट्रेड ऐसी सिचुएशन पर जाता है जिसमें अनइक्वल बेनिफिट्स अलग-अलग पार्टीज को मिलते हैं। आपको लग सकता है साहब कि मैं विद्रोहियों की तरह बात कर रहा हूं, पर मेरे भाई ये मैं हाथ जोड़ लेता हूं, मेरे को जिम्मेदारी दी गई है कि मैं इंटरनेशनल ट्रेड के विरोध में कुछ कहूं। ये मैं अपने दिल से नहीं बोल रहा हूं, दिमाग में कुछ बातें हैं, बस उन्हीं को आपके सामने मैं पेश करने की कोशिश कर रहा हूं। पर मैं जानता हूं, मैं ये मानता हूं कि इसके बहाने आपने इंटरनेशनल ट्रेड की इस लिमिटेशन को समझा है। ठीक है मेरे प्यारे बच्चों, ठीक है, ये बात आपको समझ में आ गई है। अब मैं एक काम करता हूं, अब मैं वेरी गुड जी थोड़ा सा आगे बढ़ता हूं। अब मैं आर्गुमेंट्स अगेंस्ट इंटरनेशनल ट्रेड के पॉइंट नंबर टू की तरफ आपको ले चलता हूं। चलिए पॉइंट नंबर टू की हेडिंग डालिएगा, adverse impact on domestic industries. Adverse impact on domestic industries. शाबाश, आप इसकी हेडिंग डाल लीजिए। हाँ जी, आप लिखेंगे इसके आगे इंक्रीज इन डिमांड। क्या लिखा आपने? Increase in demand for foreign goods and services. Increase in demand for foreign goods and services may have adverse may have adverse impact on may have adverse impact on growth and survival of domestic industries. Adverse impact on growth and survival of domestic industries. अच्छा बच्चों, मैंने लिखी तो एक ही स्टेटमेंट है और आपके लिए इतनी स्टेटमेंट अपने आप में बहुत है पॉइंट नंबर टू के सपोर्ट में, लेकिन आप जानते हो साहब कि मैं यहां रुकने वाला तो हूं नहीं। अब मैं आपको एक बहुत बढ़िया एग्जाम्पल मैं आपके सामने पेश करने जा रहा हूं। इस पर मैंने अच्छी खासी रिसर्च भी करी है, पर पहले मैं ब्लैंक पेज पर आ जाता हूं जी। सुनेगा जी, आपको ये एग्जाम्पल देखकर समझकर बहुत अच्छा लगेगा। जो एग्जाम्पल मैं आपके सामने पेश करने जा रहा हूं वो दिल्ली के करोल बाग मार्केट का है। भाई आप दिल्ली में रहते हो ना रहते हो, आपने करोल बाग का नाम ना सुना हो, ये तो हो नहीं सकता जी। अच्छा, करोल बाग में नॉर्मली, मतलब एक अगर हल्का आइडिया लिया जाए, कितने तरीके के मैन्युफैक्चरर्स अपना काम कर रहे हैं, मैं कुछ लिस्ट आपके सामने पेश करना चाहूंगा। हाँ जी, सबसे पहले जो इंडस्ट्री करोल बाग में है वो है बैग मैन्युफैक्चरर्स की। बैग, बड़े सारे बैग बनते हैं साहब यहां, अटैचियां बड़ी सारी बनती है साहब। आप कभी करोल बाग मार्केट में घूमे साहब, आपको पता चल जाएगा कि जो बैग है अटैचियों की मार्केट कितनी बड़ी मार्केट। फिर करोल बाग में एक ऐसी मार्केट भी है जहां जीन्स की मैन्युफैक्चरिंग हो रही है साहब, ठीक है जी, बड़ी सारी साहब। एक तो एक ऐसा एरिया है जहां जीन्स की इतनी सारी मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स हैं साहब। फिर मैंने देखा है करोल बाग में कार सीट कवर्स की एक बहुत बड़ी मार्केट है, सीट कवर्स की मार्केट है साहब, कमाल है साहब। फिर मैंने देखा है कि करोल बाग में ऑटो पार्ट्स की, ऑटो पार्ट्स की एक बहुत बड़ी मार्केट है। फिर मैंने देखा है कि करोल बाग में केबल मैन्युफैक्चरिंग की एक बहुत बड़ी मार्केट है। वेल, और भी मैं बड़े सारे एग्जाम्पल ले सकता हूं, लेकिन बेहतर होगा कि मैं अब ज्यादा एग्जाम्पल ना लूं, मैं आपको बताऊं कि मैं कहना क्या चाहता हूं। बच्चों, आप बहुत हैरान हो जाएंगे मेरे इस पूरे एग्जाम्पल को सुनने के बाद।
मेरा रफ आइडिया यह है कि अकेले करोल बाग में जितनी भी ये यूनिट्स हैं उसके कम से कम एक हजार मैन्युफैक्चरर्स तो होंगे ही होंगे। अच्छा, आप ये एग्जाम्पल लिख तो नहीं रहे ना? अरे यार सिर्फ समझो, ये सारी बातें लिखने की नहीं होती। कम से कम एक हजार मैन्युफैक्चर सारे प्रोडक्ट के होंगे ही, और ये जो मैंने एक हजार कहा है ये मैंने बहुत छोटी बात कही है जी, साफ बात आपको बता रहा हूं। मैं आपको साफ तौर पे बता दूं कि कम से कम करोल बाग में पच्चीस हजार रिटेलर तो हैं ही। एक रफ आइडिया मैं आपके सामने पेश कर रहा हूं। अगर पच्चीस हजार रिटेलर हैं, एक हजार मैन्युफैक्चरर हैं, और हर एक आदमी के साथ अगर सोचा जाए कितने लोग जुड़े होते, हम कितने लोगों को एम्प्लॉयमेंट देते, अगर एक एवरेज भी मैं लूं, एक आदमी ने अगर चार लोगों को एम्प्लॉयमेंट भी दे रखी है खुद का मिलाकर, तो क्या एक लाख फैमिलीज ऐसी हैं कि नहीं हैं जो अकेले करोल बाग के बिजनेस के साथ जुड़ी हुई हैं? सिंपल सा एग्जांपल दे रहा हूं, वेरी गुड। अगर एक लाख फैमिलीज हैं और अगर मैं ये मानता हूं कि एक एक फैमिली में ऑन एन एवरेज पांच लोग रहते हैं, तो इसका मतलब पांच लाख लोग जो हैं वो करोल बाग के बिजनेस के साथ सीधे तौर पर जुड़े हुए हैं। अच्छा बच्चों, अगर ये फिगर मैंने आपको करोल बाग की दी है तो जरा मुझे बताइएगा ऐसी मार्केट पूरे भारत में कितनी हो सकती है? अकेले दिल्ली में ऐसी दस मार्केट हो सकती है, और दिल्ली तो पूरे भारत का बड़ा छोटा सा हिस्सा है। क्या ऐसा हो सकता है कि करोल बाग जैसी पूरे भारत में पांच सौ मार्केट हो? जनाब हम क्या जानें, अगर ऐसी पांच सौ मार्केट हैं तो मेरे एक सवाल का जवाब दीजिएगा कि टोटल मैन्युफैक्चरर्स कितने हो गए? आप कहेंगे टोटल मैन्युफैक्चरर्स हो गए पांच लाख। अरे बाप रे। आप कहेंगे टोटल रिटेलर्स कितने हो गए? twenty five into five one hundred and twenty five, और उसके बाद जीरो कितने लगाने हैं? एक दो तीन चार पांच। कितने हो गए भाई? एक करोड़ पच्चीस लाख तो रिटेलर हो गए। अच्छा, एक लाख फैमिलीज हैं तो भी कितने हो गए? पांच करोड़ फैमिलीज हो गई। अरे बाप रे, कुछ गलत एग्जाम्पल तो नहीं दे दिया ना? और पच्चीस करोड़ लोग अगर एक आध जीरो इधर उधर हो जाए तो भैया माफ कीजिएगा। इसका मतलब जो बिजनेस सेक्टर है ना, उसके साथ 25 करोड़ लोगों की जिंदगी जुड़ी हुई है। और ये 25 करोड़ लोगों की जिंदगी जानते हो एक पिलर पर टिकी हुई है। वो पिलर जानते हैं क्या है? वो पिलर ये है कि हम एक इंडियन से ये एक्सपेक्ट करते हैं कि वो हमसे सामान खरीदेगा। अगर वो हमसे सामान खरीदेगा तो पैसा हमारी जेब में आएगा, हमारी जेब में आएगा तो ये 25 करोड़ लोग जिंदा रह सकेंगे। जिस दिन हम लोगों ने ऐसी सोच पैदा कर दी कि हमें करोल बाग जैसी मार्केट का सामान नहीं खरीदना, तब ये सारे के सारे लोग सड़क पर आ जाएंगे। तो जनाब आप किसके लिए आप सबसे पहले सोचना चाहते हैं? जब हम कहते हैं, जब हमारे प्रधानमंत्री ये कहते हैं कि हमें वोकल के लिए, हमें लोकल के लिए वोकल होना है, वो यही तो कहना चाहते हैं कि इस देश के करोड़ों लोग हमसे ये उम्मीद करते हैं कि हम उनका बनाया हुआ सामान खरीदेंगे, वो हमें पैसे देंगे ताकि इनके बच्चे जो हैं वो स्कूल जा सके, उनके स्कूल का खर्चा उसमें निकल सके, इनका स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग बढ़ सके। तो सोचिए, भारत की इतनी बड़ी पॉपुलेशन हमारे इंडियन कंज्यूमर से क्या उम्मीद लगाती है कि प्लीज हमारा बनाया हुआ सामान खरीदिए। अगर आपने अपनी सोच बदल ली तो इनका स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग बहुत बुरी कंडीशन में चला जाएगा। इसीलिए इंटरनेशनल ट्रेड इन लोगों के साथ किया गया विश्वासघात है। मैं वापस आता हूं जी, जो मैंने आपको लिखवा कर दिया था। अगर फॉरेन गुड्स और सर्विसेज की डिमांड बढ़ जाती है तो जो डोमेस्टिक इंडस्ट्रीज हैं उनके सर्वाइवल का क्या होगा और उनकी ग्रोथ का क्या होगा। अब मैं थोड़ा सा हंस लेता हूं भाई, <laughs> मैं माफी चाहूंगा। तो ये सारी बात जो है ना, जोश जोश में मैं कह गया। पता है ये सारी बातें पब्लिक को बोलने में बड़ी अच्छी लगती हैं, इसमें कुछ एडवर्स कॉन्सिक्वेंसेस भी हैं, पर मैं फिर कहूंगा भैया मैं बहुत बड़ी मजबूरी में हूं, मुझे कहा गया है कि आपको इंटरनेशनल ट्रेड के अगेंस्ट में कुछ बोलना है, इसलिए मैं कह रहा हूं। तो मैं फिर कहूंगा साहब मेरी बात को इतना सीरियसली मत लीजिएगा, ये सिर्फ कहने के लिए मैं कह रहा हूं। अब मैं आगे बढ़ता हूं साहब, पॉइंट नंबर थ्री।
International economic crisis, international economic crisis. हाँ जी। अच्छा, कभी कभार ऐसा होता है कि आपका ना कोई कसूर नहीं होता, पर आपको उसकी सजा जरूर मिलती है साहब। आपके साथ कभी ऐसा हुआ कि नहीं हुआ साहब? अच्छा, एग्जाम हुआ, नंबर आ गए, शर्मा जी के लड़के के नंबर आ गए बहुत ज्यादा, आपके नंबर उतने नहीं आए साहब, लेकिन आप घर में अपने पिताजी के द्वारा धुने जा रहे हो साहब। आपको साहब इसमें मेरा क्या कसूर है भाई, वो ज्यादा नंबर ले आए हैं, ठीक है, उसकी सजा आप मुझे क्यों दे रहे हो साहब? ऐसा हर फैमिली में होता है, ऐसा यहां पर भी होता है साहब। इंटरनेशनल ट्रेड में प्रॉब्लम एक देश में हुई, दूसरे देश का कोई कसूर नहीं है, कोई कसूर नहीं है, लेकिन उसकी सजा उस बेचारे को भुगतनी पड़ती है। मैं बता रहा हूं साहब, कोविड नाइनटीन कोरोना वायरस ने टूर्स एंड ट्रेवल्स का बैंड बजा दिया साहब। लोगों ने ट्रैवलिंग करनी बंद कर दी। तो ऐसे देश जहां पे टूर्स और ट्रैवलिंग के ऊपर ही अच्छी खासी डिपेंडेंसी, लोगों ने वहां जाना बंद कर दिया। वहां के लोग कहते साहब हमारा क्या कसूर है साहब, उसको छोड़िए साहब। कोरोना वायरस में यहां के लोगों ने शिमला नहीं गए, नैनीताल नहीं गए, यहां के लोग मसूरी नहीं गए, वो बेचारे सोचते हैं, लोग बताओ हमारा क्या कसूर है साहब, प्रॉब्लम चाइना की और उसका खामियाजा भुगतना पड़ रहा है मसूरी के लोगों को साहब। मतलब किसी की गलती की सजा आप किसी दूसरे को दे रहे हैं, क्या यह बात सच है कि नहीं? हाँ जी, आप लिखेंगे if the situation of economic crisis is prevalent in one country, its adverse consequences, its adverse consequences are felt in other countries for no fault of theirs, no fault of theirs. ठीक बात है ना? मेरे ख्याल से बड़ी परफेक्ट स्टेटमेंट है जो मैंने आपके सामने लिखवा कर दी है। हाँ जी, COVID nineteen has produced has produced widespread economic slowdown, has produced economic slowdown and unemployment and only China is responsible for it. बच्चों, मैं आपसे जानना चाहता हूं साहब, चाइना की गलती की सजा मैं क्यों भुगतूं? मेरा क्या कसूर है जी? मेरे जैसे लाखों करोड़ों देशवासियों का क्या कसूर है साहब? हमारे इंस्टीट्यूट ने पेपर कैंसिल कर दिए साहब, उन स्टूडेंट्स का क्या कसूर है? तो आप सोचिए, करे कोई और भरे कोई। इंटरनेशनल ट्रेड में जाओगे तो ये होगा ही होगा। अगर इंटरनेशनल ट्रेड ही नहीं होता, माइना चाइना से ना कोई यहां आता ना कोई वहां जाता, तो ये प्रॉब्लम चाइना में ही बनी रहती, हमारे देश में वो प्रॉब्लम नहीं आती। पर आप कहेंगे सर ये बात ठीक है, आप कह लीजिए, आप कहने के लिए स्वतंत्र हैं, पर आप खुद जानते हैं यह संभव नहीं है। चलिए अब एक काम करें, अगले पॉइंट की तरफ चलते हैं। मैं उम्मीद करता हूं ये सारी बातें डिस्कस करने में आपको बड़ा अच्छा लग रहा होगा। Point number four, point number four की हेडिंग डालिएगा, dependence on foreign goods, dependence on foreign goods. कभी कभार ऐसा देखा गया है क्या फॉरेन गुड्स और सर्विसेज पर बहुत ज्यादा हैवीली डिपेंडेंट हो जाते हैं, तो इसके कॉन्सिक्वेंसेस क्या हैं? तो आप लिखेंगे In case of less developed countries, in case of less developed countries, heavy dependence, heavy dependence on foreign goods and services, heavy dependence on foreign goods and services may destroy their economy and sovereignty. हाँ जी, बहुत बढ़िया एग्जाम्पल मैंने आपको देना है जी इसके ऊपर। लेस डेवलप्ड कंट्रीज के लिए एक एग्जाम्पल मैं आपको दे रहा हूं। अगर वो फॉरेन गुड्स पर बहुत ज्यादा हेविली डिपेंडेंट हो जाते हैं तो उनका बहुत बड़ी कीमत उनको चुकानी पड़ सकती है। अच्छा, मैं अभी इस पेज पर वापस आता हूं, अगर आपने नहीं भी लिखा तो, तो लेकिन फिर भी पहले मैं जरा एग्जाम्पल देने के लिए एक प्लेन पेज ले आता हूं जी, सुनेगा जी बच्चों। अब जो एग्जाम्पल मैं आपके सामने पेश करने जा रहा हूं वो एग्जाम्पल है मालदीव्स का। आप जानते हैं कि मालदीव्स अपने आप में एक कंट्री है, मालदीव्स अपने आप में एक देश है। क्या आप जानते हैं कि मालदीव्स जो अपने आप में एक देश है उसकी टोटल पॉपुलेशन कितनी? वेल, मालदीव्स की जो टोटल पॉपुलेशन है, जो मैंने गूगल पे सर्च करी, वो कुल मिलाकर चार लाख लोगों की। और यहां दिल्ली में हम जो Laxmi Nagar में अपना काम करते हैं, मैं ये बात दावे के साथ कह सकता हूं कि अकेले Laxmi Nagar में दिल्ली में चार लाख से ज्यादा लोग रहते होंगे साहब। तो सोचिए पूरे देश में चार लाख लोग रहते हैं और यहां एक छोटे से नगर में चार लाख से ज्यादा ही लोग रहते हैं साहब। अच्छा, क्या आप जानते हैं कि मालदीव्स का जो एरिया है वो कितना है? भाई ये भी मैंने गूगल पे सर्च किया और मेरे पास जानकारी है, वो है 298 स्क्वायर किलोमीटर। आप इसको मोटा मोटा कह सकते हो 300 स्क्वायर किलोमीटर। अच्छा, 300 स्क्वायर किलोमीटर, आप लोग मैथ्स अच्छी तरह पढ़े हुए हैं, आप ये समझते हैं कि अगर एक रेक्टेंगल इस तरीके से बनाया जाए, हालांकि इस तरीके से मालदीव्स नहीं है, लेकिन फिर भी अगर उसमें एक तरफ का डिस्टेंस 15 किलोमीटर लिया जाए और दूसरी तरफ का लिया जाए 20 किलोमीटर, और 15 को अगर मैं 20 से मल्टीप्लाई करता हूं तो वो जो एरिया निकल कर आएगा वो हो गया लगभग 300 स्क्वायर किलोमीटर। तो मालदीव्स कुल मिलाकर इतना ही है कि उसमें एक तरफ के 15 किलोमीटर हो गए और दूसरी तरफ के 20 किलोमीटर हो गए। अच्छा, अब मैं एग्जाम्पल को आगे बढ़ाता हूं। आप जानते हैं कि मालदीव्स में टूरिज्म की सिचुएशन क्या है। बच्चों, मैं आपके सामने बड़ा इंटरेस्टिंग डेटा आपके सामने लेकर आ रहा हूं साहब। वो डेटा जो मैं लेकर आया हूं वो क्या है कि मालदीव्स में जो टोटल जीडीपी है, जीडीपी अकाउंट्स के स्टूडेंट, जीडीपी इकोनॉमिक्स के स्टूडेंट जानते ही हैं, हमारे पास भी नेशनल इनकम बाद में आएगा। यानी टोटल जीडीपी का अकेले 30% मालदीव्स का टूरिज्म सेक्टर से ही आता है। दूसरी इंफॉर्मेशन आपको जानकर हैरानगी होगी, 60% ऑफ टोटल फॉरेक्स रिसिप्ट्स, यानी उनके देश में जितने भी फॉरेक्स रिसिप्ट, फॉरेन एक्सचेंज की रिसिप्ट होती हैं, जो पैसे उनको मिलते हैं, उसमें 60% से ज्यादा वो टूरिज्म सेक्टर से ही कलेक्ट करते हैं। और सबसे बड़ी बात कि मालदीव्स को जो टोटल टैक्स का कलेक्शन होता है, आप ये देखकर हैरान हो जाएंगे, 90% ऑफ टोटल टैक्स कलेक्शंस, यानी सरकार ने जो टोटल टैक्स कलेक्शन करनी होती है जिससे उनका देश चलता है, उसका 90% टूरिज्म के सेक्टर से आता है। देश चलाने के लिए टैक्स चाहिए, और टैक्स अगर 100 रुपए है तो 90 रुपए का टैक्स सिर्फ टूरिज्म के सेक्टर से आता है। मेरे भाई, मालदीव्स टूरिज्म के ऊपर कितना ज्यादा डिपेंडेंट है, और टूरिस्ट कौन है? दूसरे देश से ही तो आएगा ना। अगर मान लीजिए साहब इसमें कहीं कोई समस्या हो जाए, कहीं कोई गड़बड़ हो जाए, टूरिस्ट आना बंद कर दे, तो मालदीव्स का होगा क्या? बड़ी बात है कि नहीं? क्या होगा सब? तो लेस डेवलप्ड कंट्रीज एक बहुत बड़े रिस्क में काम करते हैं। अगर वो फॉरेन गुड्स पर बहुत ज्यादा हैवीली डिपेंडेंट हो जाए, और वो डिपेंडेंस उनको बहुत भारी पड़ सकती है अगर कहीं पर कुछ भी अगर एडवर्स सिचुएशन एग्जिस्टेंस में आ जाए तो। माफ कीजिएगा, हमें लगता है उनकी जो पॉलिटिकल सॉवरेंटी है उनकी खुद की जो स्वायत्तता है वो भी बहुत भारी खतरे में पड़ सकती है अगर ऐसे हालात हो गए तो। मैं उम्मीद करता हूं कि आपको मेरे सारे एग्जाम्पल बड़े अच्छे समझ में आए होंगे। जो एग्जाम्पल मैंने नेपाल के कंटेक्स्ट में लिया, फिर मैंने करोल बाग का एग्जाम्पल उठाया, फिर उसके बाद मैंने मालदीव्स का एग्जाम्पल आपको दिया, ये सारे एग्जाम्पल आपको बड़े अच्छे लगे होंगे। मैं डिस्कशन को थोड़ा आगे बढ़ाता हूं। पॉइंट नंबर फाइव, मेरे प्यारे बच्चों, पॉइंट नंबर फाइव की हेडिंग डालेगा, sacrifice of welfare of common people. इसका सीधा सा मतलब यह है कि भैया कि जिनके हाथों में देश की सत्ता चली जाएगी उनको क्या करना पड़ेगा, वो क्या करेंगे, वो आम आदमी के वेलफेयर को सेक्रीफाइस करेंगे। वो कहेंगे कि हमारे जो इंटरेस्ट हैं वो फुलफिल होने चाहिए। तो अल्टीमेटली इंटरनेशनल ट्रेड का सबसे बड़ा नुकसान किसको होगा? नॉर्मल पर्सन को, आम आदमी को। आप लिखेंगे welfare of common people may be sacrificed for sake of profits. सही बात है कि नहीं? हमारे देश में भी मेरे को पूरी तरह फिगर तो नहीं मालूम, लेकिन मैं ये कह सकता हूं, एक रफ आइडिया है कि 10% लोगों के हाथ में, 10% लोगों के हाथ में 90% वेल्थ है। ये फिगर थोड़ी ऊपर नीचे हो सकती है, लेकिन सोचिए, यानी इस देश में जो फैसले लिए जाएंगे वो फैसले पूरे 100% लोगों पर लागू होते हैं, पर वो फैसले लेते कौन हैं? पावरफुल लोग और इन्फ्लुएंशियल लोग। हो सकता है हम कहें कि दुनिया भर से डिमांड आ रही है, एक्सपोर्ट होगा ही होगा, तो जनाब अगर आप एक्सेस एक्सपोर्ट करोगे और यहां के नेचुरल रिसोर्सेस को ज्यादा इस्तेमाल करोगे तो हमारी रिसोर्सेज तो धीरे धीरे करके खत्म हो जाएंगी। तो कुछ पावरफुल लोग अपने बैंक बैलेंस को बढ़ाने के लिए देश के साथ गद्दारी कर सकते हैं, नेचुरल रिसोर्सेस को फटाफट खत्म कर देंगे।
दुनिया में ऐसा कोई रिसोर्स नहीं है जो हमेशा बना रहेगा। पेट्रोल और डीजल भी कब तक बने रहेंगे हमें भी नहीं पता साहब, पर एक दिन वो फैसिलिटी भी खत्म होकर रहेगी। आप लिखेंगे, इसी के आगे लिखेगा excess export, excess export may lead to the situation of, may lead to the situation of shortage of goods for local consumption. ठीक है ना? सामान इसलिए बनाओ क्योंकि बाहर सामान भिजवाना है, तो जो हमारे देश में रहने वाले लोग हैं उनकी रिक्वायरमेंट का क्या होगा। अच्छा, इंटरनेशनल ट्रेड में एक प्रॉब्लम यह भी होती है कि जो सामान लोकली बनाया जा सकता है लोकली नहीं बनाया जाता, पर बाहर से मंगाया जाता है जबरदस्ती, उसको हम बोलते हैं excess import. Excess import may lead to, अगर आप एक्सेस इंपोर्ट में जाएंगे तो उसमें कौन कौन सी प्रॉब्लम हो सकती हैं? Health hazards and pollution of environment. भाई बाहर से भी अगर आप बड़ा सारा सामान इंडिया में लेकर आओगे, हो सकता है वो वहां बिक नहीं रहा हो, हो सकता है वो सब स्टैंडर्ड उसकी कैटेगरी का हो, तो ऐसी सिचुएशन में यहां पर आप हेल्थ हैजर्ड्स प्रोड्यूस करोगे जो दुनिया में कोई नहीं खाता है, कोई नहीं पीता है साहब, उसको इंडिया में आप ले आओगे तो यहां लोगों की हेल्थ के साथ खिलवाड़ होगा ही होगा। आप ऐसी सिचुएशन क्यों डेवलप करते हैं कि जिससे हमारे देश का नुकसान होता हो? तो इसलिए मैं कहता हूं साहब कि जब आप बहुत ज्यादा एक्सपोर्ट में चले जाते हैं तो आम आदमी के वेलफेयर के साथ सेक्रीफाइस होता है।
जो एक्सेस एक्सपोर्ट होता है उससे क्या होता है कि जो लोकल कंजम्पशन के लिए गुड्स का शॉर्टेज भी हो जाता है और हमारे जो नेचुरल रिसोर्सेज हैं वो बहुत जल्दी खत्म भी हो जाते हैं। और जो गुड्स आप बिना बात के बाहर से मंगाते हैं वो होते सब स्टैंडर्ड क्वालिटी के हैं, यहां पर आकर हेल्थ हैजर्ड्स जैसी प्रॉब्लम होती हैं और एनवायरमेंट के पॉल्यूशन के लिए भी वो रेस्पॉन्सिबल होते हैं। मेरे प्यारे बच्चों, आज की क्लास में मैंने अपना एक मूड बनाया कि मैं इंटरनेशनल ट्रेड के विरोध में कुछ कहूंगा। अब अगले दो पेजेस में मुझे इंटरनेशनल ट्रेड के फेवर में कुछ कहना है, पर इंटरनेशनल ट्रेड के फेवर में कुछ कहने के लिए मुझे अपना मूड बदलना होगा। इसीलिए एक काम करते हैं, आज की क्लास में हम बस इकोनॉमिक्स और फाइनेंस को इतना ही कवर करते हैं। मैंने आपको इसके पांच पॉइंट लिखवा कर दिए। मैं एक बात आपको और बता दूं, अगर आपसे सवाल पेपर में आए तो प्लीज पांचों पॉइंट मत लिख दीजिएगा। मेरे प्यारे स्टूडेंट, क्वेश्चन या दो नंबर का आना है या तीन नंबर का आना है, तो आप उतना ही लिखेगा जितनी उसकी रिक्वायरमेंट है साहब। मैं अगर होऊंगा तो दो नंबर के लिए मैं इसके खाली दो पॉइंट ही लिखूंगा, तीन नंबर के लिए तीन पॉइंट लिख दूंगा, बस। इससे ज्यादा टाइम अगर मैं दूंगा तो मेरा पेपर पूरा नहीं होगा। तो आइए आज की क्लास को हम लोग यहां कंक्लूड करते हैं। तो मिलेंगे अगली क्लास में, तब तक good bye, thank you, take care.